वेरी गुड इवनिंग एवरिवन मैं सिय राकेश काल रहा आपके लिए लाया हूं आटीपी नवंबर 2023 आपके नवंबर के एक्जाम के लिए अकाउंटेंसी के लिए मैं पहले अकाउंटिंग स्टेंडर का एक क्रेश कोर्स अल्रेडी ला चुका हूं जिसका वीडियो इसी चैनल पर अवलेबल है ट्वेंटी माक्स के अकाउंटिंग स्टेंडर्ड तू एन अहाफ आर्स के अंदर वो सारे अकाउंटिंग स्टेंडर्ड कवर करा दिये थे मैंने और आज लेकर आया हूं आपकी क्विक रिवीजन जिसमें मैं पूरी आटीपी कवर करा हूंगा सिर और आज मारा टार्गेट है आर्टीपी कंप्लीट करना वो भी नवंबर 2023 वाली आप जड़ा स्क्रीन पर सामने देखो आपको अकाउंटिंग की आर्टीपी नजर आ रही है 2023 की तो आपको बताओगा आर्टीपी में 20 कोशन्स होते हैं हर चैप्टर वाइस कोशन होते हैं तो हम भी बिल्कुल वन टू लेके एंड तक चलेंगे सारे के सारे कोशन करेंगे सारे हर वेराइटी का कोशन करेंगे ताकि आपकी रिवीजन हो जाए साथ साथ पढ़ते रहना आपको सारी डिटेल समझ में आती रही है आईए मेरे साथ पहले कोशन की तरह पढ़ते हैं देखते हैं पहला कोशन हमारे सामने क्या रखाया उन्होंने अच्छा पहला कोशन है कंपनी का वेरी नाइस पढ़ें ज़रा एक बार फ्रॉम दी फॉलिंग पर्टिकुलर फर्निश्ट बाइदी एंबियेंस लिमिटेड प्रिपेर दी बैलेंस शीट एज उन यहां 21-2023 आप से कहा रहा 21-2023 की देशीट बना देना शेडियूल 3 कंपनी एक दोजार तेना के हिसाब से बना देगे एकुटी शियर कैपिटल है सो रुपे वाली 25,000 रुपे की इसी में से माइनस होते हैं लैंड बिल्डिंग है अमारे पास प्लांटर मशीनरी है फरनीचर है general reserve है loan है financial corporation का हमारे पास inventory में हमारे पास raw material है finished goods है provision for taxation है trade receivable है advances है advances हमारे डेबिट में यह नहीं लोन्स हमने दिये हैं customer को asset है हमारी P&L का balance है cash in hand है cash at bank है unsecured loans है हमारे पास and हमारे पास trade creator है ठीक है जी कोई दिक्कत नहीं है अब से कह रहे है 5000 equity share were issued other than cash यही 5000 share हमने अगर आप ध्यान से पढ़ो तो equity share थे 100 वाले यानि 5000 शेयर है जिसमें 5000 other than cash है बाकी 20,000 cash वाले है ओके जी कोई दिक्कत नहीं है आगे पढ़ते हैं कि ट्रेड रिसीवेबल में यानि उपर था ट्रेड रिसीवेबल हमारा पांच लाग का उसमें एक लाग तीस अदार का ट यानि बाकी इसकी depreciation है यहां पर already written down value है मुझे तो cost दे रखी है debt minus करके note में दिखा दूंगा खाली प्लांटर मशिंद्री भी है फरनीचर भी है कह रहा है उपर जो लोन था 375 का या यह तो मॉटिल को कोशन है स्टेडी मेटीरियल में है सेम कोशन डिट्टो कोशन स्टेडी मेटीरियल में आउट रिवीजन हो जाईए 375,000 का लोन था स्टेट फाइनेंशल कॉर्पोरेशन था ना थी हाँ था उसमें कह रहा है 18,750 आउटसेंडिंग इंटरस्ट है तो ठीक है 18,750 आउटसेंडिंग इसमें अधर करेंट लाइबिल्टी में कि लॉंग तम बोरिंग में आ जाएगा कि बैंक में 5000 बैंक में ऐसे हैं ग्लोबल बैंक जो नॉट शेडियूल है तो बाकी में से माइनस कर देना और उस वह आ जाएगा क्या बोलते हैं हमारा पी एनल में से माइनस कर दूँगा बस आओ बड़ो मेरे साथ शुरू करते हैं फटा-फट जल्दी स्पीड बनाएंगे डाइ गंटे में हमें सारे राई से तीन गंटे में पूरे का पूरा आटीपी कम् आप वह निकालके दिखाईए कि आपका शेडियूरी की बैलेंस शीट क्या होगी शेडियूरी की बैलेंस शीट से पहले कुछ नोट्स तू अकाउंट बना लेता हूं मैं जैसे नोट नूमबर वन सबसे पहला नोट मुझे शेयर कैपिटल का ही नजर आ रहा है वह बना ल कि इक कुटी की शेड ौश्ययर की जानकारी नहीं व्हाद डाले नहीं है अगर ऑ्फ्राइस की जानकारी थी तो मेरे पास है इस में मेरे पाँच हजार शेयर है फंड हज वाले यानि 5छा अधर देन कैश वाले हैं 5 लाग और in cash वाले कितने मेरे पास इन cash में मेरे पास 20,000 शियर है total 25,000 थे इंटु 100 वाले 20 लाग सर इस वाले को अंदर क्यों लिखा बाबु इस वाले को मैंने अंदर लिखा क्योंकि मुझे करना है है काल इन एडीयर चेक करो मुझे कॉल इंडीयर दे रखा था कॉज इन एरियर था 2500 का कॉल इन एडियर था कॉज़ इंड्रीयर माइनस करना जी 20 लाक रुपे में से तोजार पांसो माइनस यानि 19,97,500 यह हो गया मेरा इनकेंस वाला तूटल 24,97,500 आगे बढ़ते हैं जी पहली जानकारी मेरे पास जिसकी थी मैंने उसका नोड बना लिया तूसरी जानकारी और ट्रेड रिसीवल की तो आओ, बना लेते हैं नोट नमबर 2 सर पहले बैले शीट बनाए या पहले नोट बनाए है बाबू आपकी मर्जी है कोई नमबर नहीं इक नोट अर्दी पार्ट ऑफ दी कोस्टन आओ ट्रेड रिसीवल मिलको अच्छा लगता है पहले नोट बनाना ताकि एक बार सारे नोट बन जाए ना तो balance sheet में चीज़े डालने ज्याद़ आसान होती है अब चाहो तो पहले जगा छोड़के balance sheet की balance sheet की जगा छोड़ दो पहले आप बाकी सारा काम कर लो फिर बाद में notes नीचे बना के balance sheet उपर भरते जाओ trade recibe Miguel मन मुझे अभियो करना है more than six month कितने है वो बताव एक फ HELD in और अब तू 6 मन मुझे बस विए बताना है कि मेरे more than 6 सिक्स मंत वाले डेटर कितने हैं एक लाग तीज़ार ओके और पांच लाग के ट्रेड रिसीवेबल में एक लाग तीज़ार रहते हैं तो अब मैं इसमें से माइनस कर देता हूं प्रोवीजन कुछन ने ऐसा कहीं नहीं और कि सिर्फ more than 6 नंवालों पर बनाओ यह तो यह आपकी मर्जी है जादा बेटर है टोटल पर बनाओ तो मिलेको पांच परसन का प्रोवीजन मनाना है तो टोटल पर ही बनाओ कोश्टन ने कहीं नहीं बोला कि more than six month वालों पर ही बनाना है तो ऐसा वक्त करना खाली more than six month वालों पर बना दो वैसे आपकी मर्जी नोट डाल दीजेगा मैंने तो टोटल वाले पर बना रहे हैं अगली जानकारी जी किस की थी पी-पी की आओ पी-पी बनाएं नोट नमबर तीन पी-पी-ई क्या जानकारी है पी-पी की मेरे पास particular amount सबके नोट में एक तरीके से बना रहे हैं पी-पी की कौन सी जानकारी है में पस कितने पी-पी है आओ चेक करें पी-पी-पी में मेरा पहला पी-पी है बिल्डिंग जि इसकी कॉस्ट है पंदरा लाग इसमें से डेप माइनस हुआ होगा और डेप्रीसियेशन माइनस करने के बाद जो वैल्यू है वह बाहर आ जाएगी मेरी डेप्रीसियेशन तो पता नहीं मुझे बाहर की वैल्यू मालूम है तेरा लाग पिचतर हजार 13,75,000 तो खुद निक प्लांट एंड मशीनरी 17,50,000 तो प्लांट एंड मशीन विच इस 17,50,000 जिसमें से मैं माइनस कर दूँगा डेप मेरी डेप्रीसियेशन है इसकी पता नहीं बाहर की वैल्यू देख लेता हूं मशीन थी 13,12,500 तेरा लाग बारा हजार पांचों से 17,50,000 माइनस 13,25,000 इस और कोई था पीपी में फरनीचर 156 250 इसमें से भी डैप माइनस होगी I don't know कितना बट मुझे उपर जरूर कोई ना कोई 125 गए तो बचा मेरा 31 250 अब एक बार नजर मान लो कोई और पीपी तो नहीं है यह तो तीम तो मिल गए इसके लावा कुछ और भी तो सकता है लैंड बिल्डिंग प्लान मशीनी फरनीचर हो गया लैंड वगरा तो नहीं है नहीं बस यही मेरा पीपी बन गया प्लन में risky map तरह बारा हजर CMT Financial आटाइस लाग बारह हजार पांसो मेरा प्लन गया का नहीं अजकर जाए डाधरında में नहीं करना चाहिए नोंबरando और लॉंग टर्म बोरोइंग का नोट आजो जी लॉंग टर्म बोरोइंग के नोट में मैं ये लोन दिखा दूँगा लोन फ्रॉम स्टेट फाइनेंशियल कॉर्पॉरेशन इसी में दिखा दूँगा आउस्टेंडिंग हटा के लॉट स्टेट फाइनेंशियल कॉर्पॉरेशन पर टोटल भून था एससे य सेंटी परेशव में नहीं सेंटी प्रम फेम कोशन आपने ऊंवी पढ़ा हुग है यह स्तिटी मैं युथा तो एक कम से कम नए कोशन तो डाल दिया करो आइसी आई बाभू नए कोशन डाल दिया करो बच्चा मोडिल तो कड़ते हैं करता है आटीप में कम से कम अच्छे डालो ना ताकि उसकी नॉलिग स्टेच हो टेस्ट हो और कोई लोन तो नहीं है एक अनसेक्योड लोन भी है 302500 क टोटल लोन हो गया 658 750 और जो मेरा वो था ना आउट्सेंडिंग इंट्रस्ट वो मैं नोट नंबर पांच अधर करेंट लाइबिलिटी में शोगर दोगा अधर करेंट लाइबिलिटी अज़ों पर्टिकुलर अमांट यह आउट्सेंडिंग इंट्रस्ट नजर तो लेकिन कहा नजर आएगा अधर करेंट लाइबिलिटी तो आज ही डाल देते हैं आउट्सेंडिंग इंट्रस्ट ओन लोन फ्रॉम स्टेट फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन कितने का था अठारा हजार साथ सुपचास अठारा हजार साथ सुपचास टोटल भी और किसकी जान बनाना पड़ेगा सी सी का नोट नंबर छे मेरा है सी सी ए कैश औन कैश इक्यूवेलेट जिसमें मुझे बैंक को तोड़ के बताना पड़ेगा कि शेडियूल वाला बैंक कितना है और अन्शेडियूल वाला बैंक कितना है मुझे तोड़ तोड़ के बताना पड़ेगा ब पहँते से इसमें से चेडियूल कितना बांच अजार पांच जगोल करें चेडियूल के इसके इलावा मिनीपाच सी सी में कैश भी है कैश है मेरा सेवन्टी फाउजन पर ओके ज़िए और देखता हूं किस का नोट बनाने के लिए बोल रहा है और तो यह तो यह तो पर लाइबिल्टी या लग से हो जाएगी डेटर पर प्रोवीजर बनाना है तो रिजर्व का नोट बना लेता हूं नोट नमबर सेवन आखरी नोट नोट नमबर सेवन जिसका नाम है रिजर्व एंड सर्व प्लस भाई शेड्यूल थ्री वाले कोश्चन को करने में टाइम लगता है लेकिन भाया बीस नम अधर नमबर है प्री के बीस नमबर प्यों अधर का बैलेंस देखते हैं मुझे कितना दिया हुआ था मुझे पी एनल का बैलेंस दिया हुआ हुआ है दो लाग सोलह हजार साथ सो पचास में से माइनस करूंगा जो प्रोवीजर मैंने डी-डी का बनाया पांच हजार नहीं और कोई इसके राववा और कोई रिजरव है सेक्योर्टी प्रीमियम हो कि घुए एक टैस्ट्र बना देता हूं पिर सेँ कि लिए क्योंकि मुझे इन्वैंटरी की जानकारी अलग लग दे रखी है कि raw material कितना है WIP कितना है finished goods कितना है तो बस उनको post करने में मुझे असानी हो जाएगी इसलिए जोड़ना नहीं पड़ेगा महां calculator पर जा कि यहीं ले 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 कितना कितना raw material WIP और finished goods मेरे खाल से तो तीनों ही थे देखना देखना एक बार raw material एक पच्चिस finished पांच लाक तोटल छे पच्चिस अब मेरे लिए बनाना असान हो गया अब मैं क्या घरूंगा बताओ पूरे format में डाल दूंगा एक एक करके चीज़े नोट में अल्रेड़ी आठ बन चुके हैं आओ जरह बैलेंस शीट बनाएं बैलेंस शीट ऑफ कंपनी का नाम क्या था वाई जिसकी बैलेंस शीट बन वारो मेरे से एंबियंस लिमिटेड एंबियंस लिमिटेड एज ओन 31st March 2023 पर्टिकुलर नोट और अमाँ आर्टीप करने का फायदा यह होता है बैटे आपको हर चैप्टर का एक एक दो दो कोशन देते हैं यह इससे फायदा क्या होता है कि आपको अभी तक के जितने चैप्टर आपने करें सारे रिवाईज हो जाते हैं सारे रिवाईज तो आर्टीपी करना बहुत जरूरी है यह और कम से कम दो आर्टीपी लाऊंगा मैं यह एक दौवंबर कम औरन से उससे पुरानी वाली अभी लेटेस शुरुगा इकुटी और liability से शुरुवात होती है पहला आता है शेयर holder fund इस शेयर holder fund में मैं ए पॉइंट लेता हूं शेयर capital और बी पॉइंट मेरा reserve and surplus आप ढूंडे पहले शेयर capital ढूंडे शेयर capital का नोट नमर वन बनाया था 2497 पांसो कि 2497 पांसो रिजर्व का नोट हमने टू बना दिया था नहीं डिजर्व का नोट था सेवन साथ सोला साथ सुपजास साथ सोला साथ सुपजास सेकेंड होती है नौन करेंट लाइबिलिटी इसमें आता है long term borrowing जड़ा चेक करना हमारे पास long term borrowing है क्या चेक करें long term borrowing में हमारे पास नोट बनाया था मैंने long term borrowing का नोट बनाया था मैंने इसका ए होता है ट्रेड पेबल ढूना जड़ा प्रेडिटर नोट तो नहीं था इसका मेरे पाट ट्रेड पेबल ट्रेड पेबल ये रहे पांच लाग के कोशन में डारेट दे रहें कोई नोट नहीं एक और होता है इस प्रोगीज़न में अभी देखा मुझे आदा एक और मेरी अधर करेंट लाइबलिटी है अधर करेंट लाइबलिटी जिसका मैं नोट नमबर पांच बनाया था अथा का आउट्स्टेंडिंग इंट्रस्ट लीजिए आपकी टोटल लायविलिटी तयार होगी एक पर अमाउंट चेक लेड़ा हुआ अधारा साथ सुपचा सीदा जी हां आव एसेट में थोड़ा सा स्पीड बना लीजिए एसेट में पहला होता था इस नॉन करेंट एसेट में फॉस्ट आता था इस पडिए और उस पीपी में यह आता था टैंजिबल एसेट और हमने टैंजिबल एसेट का नॉट अल्रेधी बना रहा था है जीबल एसेट का नॉट नमबर तीन 28 12 15 है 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 28,12,500 28,12,500 28,12,500 बिल्कुल सब्सक्राइब इसमें भी आता है non-current investment पर मेरे पास कोई investment है नए मेरे पास एक advances है इसको मैं long term advances भी मान सकता हूँ short term भी मान सकता हूँ मेरी मर्जी है तो मैं long term loans and advances मान रहा हूँ long term loans and advances long term loans and advances मैं इसे long term मान रहा हूँ मेरे loans and advances long term है 106,750 short term भी मान सकते हैं कोई जल्दवाजी नहीं है कि आप इसको long term ही मान हो मैंने long term मान है आप short term भी मान सकते हो current asset का पहला trade receivable इसका तो note था trade receivable का note मैंने बनाया था note number 2 475 note number 2 475 point number 2 inventories इसका note number अभी भी बना था 1 620 note number 8 620 point number 3 cash and cash equivalent इसका note भी बना था 692.00 692.00 note number था इसका 6 और कोई asset में बनतों गेए बनाजर माना समाया सब्सक्राइब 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 एसेट का टोटल जेपल 28,12,500 106,750 4,75,6,25 6,92,500 47,11,750 आ रहा है मेरा एसेट का टोटल 24,97,500 प्लस 7,16,750 सब्सक्राइब सब्सक्राइब 47,11,750 और मैच मैंने ये पूरा कोश्चन आल्मोस्ट 15 मिनिट में करा है मेरे इसाब से 15-16 मिनिट लिए मैंने पूरे कोश्चन को करने के लिए आपको गर पेपर में 20 नंबर का आएगा तो आपको इसको करने के लिए अच्छा समय मिलेगा अराम से हाफेनाथ तो जल्दवाजी मत करना अराम से लेना मैंने लॉंग टर्म लोन्स और इडवांस इस दिया है आप चाहो तो नीचे करेंट टेट में शॉर्ट तम भी ले सकते बैलेंस शीर के नीचे चोटी सी चंटिजयंनलाइबलिटी मेंशन करतेजिये बिल डिसकाउंटेड बिल डिसकाउंटेड नौट मेच्छोर कि हमने वहिया इतने के बिल डिसकाउंट कराये थे जो अभी तक मैच्छोर नहीं हुए 1,60,000 की कि कलको अगर यह मैच्छोर हुए अगर मालों डिस्वार्नर हो गए तो पैसा हमें देना पड़ेगा इसलिए यह यह था आपका कोश्चन नमबर वन आए जड़ा कोश्चन नमबर टू देखें किस चीज़ का है जा कैस्ट लोगा ऑंधी बेसे दो पॉली इंफॉर्मेशन आपसे कैस्ट लो ना के दिखा ये डारेक्ट मैंथट से बन जाएगा डारेक्ट मैंथट से तोटल से रखिए क्रेडिट परचेज है 352 कैश परचेज तो सीधा आउट लो गया ऑपरेटिंग का क्रेडिटर का क्रेडिटर का क्लोजिंग सप्लाई कंजूमेबल खरीदे 38 करोड के यह भी ऑपरेटिंग एक्टिविटी में माइनस होगा इंप्लोईयों को पैसे दिया 40 करोड यह भी माइनस एक टीच चालिस करोड के अलोट करें एकशाव एक पैसा आएगा फ प्लस डिवेंचर 40 करोड के प्रिवियम करें हमने 10 परसंट प्रिम्यम ते करेंडियों करने होगा कारण बताओ क्यों डिबेंचर उल्डर को पैसा दे रहे हैं रिडीम कर रहे हैं लेकिन उनको पैसे के बदले इकुटी दे रहे हैं आउट फ्लोई नहीं हो रहा है तो छोड़ो 52 करोड़ एक नई मशीन 50 करोड़ की खरीदी इन एक्चेंज ऑफ ओल्ड मशीन अच्छा करोड की ऑथा पनले पुरानी को मशीन 30 करोड की गई बीस करोड़ का तो पैसा देना पड़ेगा आइनस सी-सी निकाल के दिखाना पड़ेगा चलू कोई तिकती निकाल देते हैं आप शुरू करें कि एक्जाम्पल नमबर टू सबसे पहले मैं कैश लो बनाने से पहले क्रेडिटर का लेजर बनाना चाहता हूँ बाबुजी क्यों जी क्रेडिटर के लेजर में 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 पस प्रेटीट यह बैलंस बीडी क्रेडिटर का ओपनिग्जे करेडिटर का डिक्रेडिटर का ओपनिंग क्लोजिंग देते रखाएं क्रेटर का उपनिंग है 168 लोजिंग है 184 168 184 क्रेटर के लिए जर में आती है परचेश टू क्रेडिटर वाली लेना खाली जैसी आप परचेश दालोगे आपका टू बैंक पेमेंट आ जाएगा पेमेंट जो हमने क्रेडिटर को करी और मुझे यही पेमेंट ही ढूंडना ह मैंने परचेश कितने की करी मैंने टोटल परचेश करी थी 440 जिसमें से 80 परसंट तो आपको कितना क्रेडिटर को पैसा दिया खाली वह आउट फ्लो में काउंट होता है खाली वह आजओ फिर तो आप तो बड़े राम से बन सकते हैं क्याश फ्लो स्टेटमेंट कि पर्टिकुलर कि देटेल और आउंड डारेक्ट मेंथट से मांग रहे हैं डारेक्ट मेंथट से यह भी बिटे कम से कम 10 नंबर का तो आता ही आता है कम से कम इसमें शुरुआत करिए सबसे पहले इन फ्लो ओ प्लस कहां कहां से पैसा आया जितना मिर को याद आ रहा है एक तो कैस से पैसा आया और एक कलेक्शन प्रॉम डेटर से पैसा आया और कहीं से कहां ही पैसा आएगा और मैं ढूंगता हूं कैस सेल मुझे दे रखिये टोटल सेल सी 796 जिसमें से आउट ऑफ विच कैस सेल इस 524 कैस सेल दे रखिया 524 करो और कलेक्शन डेटर से कितना हुआ 268 और कोई तरीका ही नहीं है पैसा आने का 524 268 इस 792 का इन फ्लोग है अब जरा आउट फ्लोग आज़ो मैने अभी अभी कैश परचे पता है कितनी यह एग तो पता है प्रेमेंट टू सप्लाय हर अभी मैंने नोड बनाके निकाला क्रेडिटर को जो पैइमेंट करी अ वही तो पैपेंट्ट संपलाय है पहले कैश परचेजते हूअ तोटल परचेज़ 40-444 चैस्ट परचेज़ 20 यानि 88 चाओ 88 करूर की पेइमेंट तू क्रेड़िटर करिए मैंने 336 और देखते हैं और देखते हैं हाँ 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 सप्लाइज एंड कंजुमेबल खरीदे हैं 38 करूर के और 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 इंप्लॉई को पैसा दिया है 40 करूर का इंप्लॉई को पेइमेंट करना इंप्लॉई एक्सपेंस चालिस करूर का और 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 रेफरेंस तो फानेंसिंग में जाएगा डिवेंचर फानेंसिंग में जाएगा 52 करूर का इंकम टेक्स दिया इंकम टेक्स पेड 52 करूर यह भ कुछ नहीं है बस 88 336 38 40 52 इस 554 कि इतने का ओफ्लोड 88 336 38 40 52 इस 554 ने नेगेटिव 792 पॉजिटिव 238 पॉजिटिव आ रहा है ये बन गया मेरा कैश प्लो फ्रॉम ओपरेटिंग एक्टिविटी रैकेट में बस बस कहानी होती जा रही है इसी में आ जाओ कैपिटल लेटर में इनवेस्टिंग एक्टिविटी इनवेस्टिंग एक्टिविटी में शुरुबात करो सबसे पहले किश प्लो यानि आई प्लस की कहां से पैसा आया इनवेस्टमेंट वगारा को बेच के कोई पैसा या एसेड बेच के पैसा सरजी उपर के तो सारी प्रिकार कोईंट इंवेस्टमेंट हमने बेची है देगो सेल ऑफ इनवेस्टमेंट तर्टी सिक्स पर 4 करोड का लॉस्यानी सेल ऑफ इनवेस्टमेंट है मेरी 32 करोड की और कहीं से पैसा आएओ अशीन सब्सक्राइब तो पैसा जाएगा नहीं और कहीं ले लिजिए आउट फ्लो यानि आई माइनस भूंड़ू आई माइनस एक तो था वो परचेज ओफ मशीन सर जी मैंने 50 करोड की मशीन ली ती जिसमें 30 करोड की मेरी ओल्ड मशीन एक्सचेंज हो गई तो मेरे पैसे तो 20 करोड गए और कहीं से आउट लोग प्रेफरेंस करोड डिवेंचर में डिवेंचर कावीड डिवेंचर में एक टीशेर के और है नहीं है के बसे कworthyelen triumph लोग थे 32 पॉसेट पीश नेगेटे बार हा करोड नेगेट पॉसेटेटेव यह न बहर हाँ लाइन से बन कर रहा हूँ पॉसेट्व आ और है क्या बोलूर रूंग और प्लो फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी ट्रैकिट में भी आजो जी कैपिटल लेटर में फाइनेंसिंग एक्टिविटी अब मुझे इन्फलो चाहिए एफ ब्लस फाइनेंसिंग से जो पैसा आया कि वाइनेंसिंग से क्या पैसा आया तो है लाकोई पॉइंट उपर के तीम पॉइंट तो सिर्फ ऑपरेटिंग के थे यह सप्लियर वाला भी ऑपरेटिंग का है यह इंपलोई भी प्रोडिंग है रेफ्परेंश एर शिक्स्टी फोड करोड के रिडीम करें यह तो नहीं है इकुटी शेयर फेस वैल्यू चालिस करोड वाले चालिस करोड पर ट्वेंटी परसंट यानी आठ करोड इसू करें यह तो आएगा इसमें इसमें प्रेफ्रेंस वाला रिडीम एप माइनस है ना देवेंचर को तो कुछ नहीं होगा इंकम टेक्स में ले चुको मशीन वाल हमya कि आलते फ्लो एक माइनस कि पहला है प्रेफ्र। रिडम्शन और प्रेफरेंश करोर की प्रीमियुम पे तिफिस्टी फोर करोड की फेस्ट वैल्लियू रिडीम करें थे लेकिन प्रीमियुम भी अब नहीं कि था पार पर पर शेयर विश्विए थे 64 करोड सीफ़र इवेंचर को रिडीम किया मैंने लेकिन उसको तो शेर देती है नहीं लूबा investment dividend pay किया मैंने 30 करो dividend pay कर रहा है financing 30 करो और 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 interest pay किया 4 करो interest paid 4 करो और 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 कोई non cash expenditure तो यहां आएंगे नहीं dividend declare आएगा नहीं अब चाह लेता हूं यह आये गा नहीं यह दिए ले लिया ले लिया यह आएगा नहीं यह दिलिया मैंने यह ले लिया उपर के सारे ले लिए बस खत्क 64 34 is 98 98 माइनस का 48 पॉजिटिव का 50 नेगेटिव पहला हुआ आया कैश यूजड इन फाइनसिंग एक्टिविटी ब्रैकेट में सी करना ज़रा है ए प्लस भी प्लस ही 238 प्लस का बारा माइनस का 50 मेरा आ रहा है बाई 200 पॉजिटिव तोटल कैश फ्लो प्रॉम पॉल सारी एक्टिविटी को जोड के मेरे पास 200 आ रहा है इसमें ओपनिंग सी सी जोड़ूंगा तो मेरे क्लोजिंग के बरावर आना चीए मेरा सबसे लास्ट में दिया था चार परॉड़ूर प्लोजिंग सी मुझे दिया नहीं नहीं है उसने आप आपको closing CC दिया होता तो आप match कर लेते और आप बताते कि भई आप देखो मेरा match हो रहा है मैं तो खुश अगर match ही नहीं हो रहा है अब आपको पता ही नहीं कि आपने सही कर रहा है गलत किया भई मैंने मेरे इसाफ से मैंने बिल्कुल perfect कर रहा है तो सही है घबराना नहीं है स के एक जनवरी से करेंगे ठीक है कंपनी जाके रेजिस्टर हुए जून में यानि जनवरी फर्वरी मार्च एपरेल में पांच महीने प्री रही उसके बाद पूस्ट हो गया विजनस कंटीनीव हो गया और वहाफ ऑफ कंपनी एंड कंसिडरेशन ऑस तीन लाग एक जून को साड़े चार लाग का लोन ले लिया जिस पर टैन परसंट का इंटरस्ट है एक जून से इंटरस्ट पे करेंगे तक कंपनी क्लोजेस अकाउंट और मार्च अच्छा वाबू यह कोश्टन बारा महीने का है यह नहीं जनवरी से शुरू हो रहा है दिसंबर में खतम होना चा इंटरस्ट टाइम रेशो में अपरेशव में प्रमोशन सेल कीटिंटर से जुलाई से डिसंबर तक 2.5 हो गई है अच्छा और उसके बाद 3.5 हो गई है वेरी नाइस कंपनी ने रिक्रूट करा एडिशनल वर्फोर्स जिसके लिए सेलरी जुलाई से डबल हो गई है अच्छा एडिशनल रेंट जो है वो मंतली पांच अधार पड़ गया जुलाई से आप से गहाँ प्री पोस्ट का प्रॉफिट बांट के दिखा दो आउड मेरे प्री के महीने है पांच महीने भीकल को इस एक्सटी sırच लेले लेे जोए सेलरे तरीका मेर भैस तरीका मेरा एक्स्रेट नीं लेका मॉड्टिल मैस होता है दो प्रीओर पोस्ट मैं एसे हं। प्री में महीने कौन से थे जनवरी फरवरी मार्च एपरेल में पोस्ट में थे जून जुलाई अगर्स सेप्टेंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जैन पैब और मार्च यही महीने थे 2.5 2.5 2.5 दिसंबर तक और उसके बाद बढ़के हो गई है 3.5 तीन अंड़ाप हो गए न तीन प्रटा 5 तीन प्रटा 5 तीन प्रटा 5 तीन दोनों का बराबर कर लो यह आपकी रेशो बंदे यह तो पांच ही है एक दो तीन चार पांच है साथ साथ हो गए 2.5 इंटू साथ य और यह हो गए 3 एट 17 पांच बाव यह हो गए 28 पाइव रेशो 28 है तुमारी सेल की रेशो ठीक है जी सेल्स की रेशो और कोई नोड बनाना चाहिए मेरे को पोशन करने जबाए रहे है सेलरी का नोड बना लेता हूँ है मेरे तरीके से नोड बनाना सेलरी है 45,000 की टोटल अ अब सेलरी में क्या फंडा है कि प्री में आ रही है जन्वरी से मय तक की और यहां आ रही है जून से मार्च तक की पांच महीने और बारा महीने कोशन ने बोला था the company जो है जुलाई से double हो गई है मुझे बताओ अगर यहाँ पे पांच महीने की 5X है तो यहाँ पे 12 महीने की 2X हो गई है यानि 24X बताओ यहाँ 5X है यहाँ double हो गई है यानि 24X how solve कर लो 5X plus 24X equals to 45,000 29X equals to 45,000 X equals to 49 divided by 29 1551.72 January, February, January June से बढ़ी है जुलाई से बढ़ी है अरे अभी हो जाती गणबड़ घुलाई से बढ़ी है अरे अभी गणबड़ हो जाती जूलाई से बढ़ी है जुलाई से यानि जून मे तो X है और जुलाई के बाद बाखी बच्चे कितने ग्यारा महीन है, ग्यारा महीनों में हो गई है 2x, यानि 11 दनी 22, 23x, अभी गड़ गड़ जाती है, 5x plus 23x equals to 45,000, 45,000 divided by 80, अभी भी आतो पॉइंट ही रहा है, 1607.142, अभी इसी रेशों में बाट देता हूँ, इसकी बंडरी है, 8036, इसकी बंडरी है, 3936, 36964, यानि सेलरी शुरू के 5 महीने में x थी, और उसके बाट जुलाई से डबल हो गई थी, यानि बाकी 11 महीने में डबल रही, जुलाई, अगर, सेप्टमबर, अक्तूबर, नवंबर, दिसम्बर, जन्वरी, फर्वरी, मार्च थी, अब मैंने गलट ले ले गया, जन्वरी, फर्वरी, जन्वरी, फर्वरी, मार्च, एपरेल में, जून, जुलाई, अगर, सेप्टमबर, अक्तूबर, नॉंबर, दिसम्बर, जन्वरी, फर्वरी, मार्च, जन्वरी, फर्वरी, मार्च, एपरेल, में, जून, जुलाई, अगर, सेप्टमबर, अप्टूबर, नॉंबर, दिसम्बर, जन्वरी, फर्वरी, मार्च, एपरेल, में, जून, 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 जुलाई, अगर, सेप्टमबर, अप्टूबर, नॉंबर, दिसम्बर, अभाएन्वरी फरवरी मार्च दस महीने अते हैं यार क्या कर रहा हो कालओरा साफ पूरी केल बोल स ही रहा था जल्द बाजी में घलत केलकुलेशन करती मैंने यार शेट वन रेश्यो टूए टाइम रेश्यो 50 महाने वह ने बोला था पंदरा महीने बोला तक गड़ा एक दो जनभरी फ्रवी मांच नो महीने बचे है Hai नो महीने के 2x है यार क्या कर रहे हो कालड रा साथ 9-12-18-18 वर 19x हो गई है यार 19x क्या कर रहे हो कालरा साथ अभी पूरा कोशन घड़बर हो जाता है कालरा जी क्या कर रहे हो यार शमा यार्ची का चाहूंगा यार मैंने महीने गलत कर दिये थे यार 5x प्लस 19x इक्वल्स टू 43 तुवारा चेक कर ले हां सही आप 43 डिवाइड बाइ 24 क्या कर रहा है यार x की वैल्यू 1875 काली ने देगा कोई हो जाती है गड़बड़ यार महीने गलत कर ले है मैंने जल्द बाजी में 24 1875 इन्टू 5 यह आरी है 9 375 और यह इन्टू 5 इन्टू नस यह आरी है 35625 शारी है हो जाती है गडबड़ बड़बड़ भी अगला नोट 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 नमबर 4 गड़ार बना रहा रहों मेंarta ल्हेंसा है in जन्वार्व है उन्पय यहां मेरा टोटल सिक्स्टी सेवंपान्सो इसिख्षी सेवं पानसो को में भातूंगा मैं aur पोस्ट प्रीमें जन्वरी से मैई उस्ट में जुलाई से मार्च नसून से मार्च जून से माच चलो रेंट की क्या जानकारिया तर जुलाइए प्रॉम जुलाइए तो इसे गलती नहीं करता इसे पोस्ट में जून अलग कर दो जूलाइए से मार्च अलग कर दो नौ महीं इसकी तो X है जून की, इसकी 9 महीने की है, X प्लस 5000, 5X, इसकी X, इसकी हो गई, 9 प्लस 9 इंटो 5 गई, 43,000, 43,000, 9X प्लस 40 का था होगी, चलो, 5X प्लस X प्लस 9X प्लस 44,000, इकोस तो 67,000, 5,000, प्लस 9, 15, 67,000, माइनस 45,000, इकोस तो 45,000, इन्टो में 5,000, यहां है 7500 का रेंट, और इन दोनों को जोड के बागे डाल देता हूं, ठीक है, 9 इंटो 15,000, प्लस तिंता लिए, प्लस प्लस का रेंट बाट दिया, एक चीज और का नोट था, वो इंट्रस्ट का, आप इंट्रस्ट का नोट बना, इंट्रस्ट मैंने टोटल पे किया था, इंट्रस्ट मैंने 52,500, इस 52,500 में से, प्री में आएगा, जो मैंने उसको 3,000,00 रुपे देने हैं, बारा परसेंट पांच महीने का, तीन लाग का बारा परसेंट पांच महीने का, यानि 15,000 प्री में आएगा, बाकी सारा पोस्ट में आना चाहिए, पोस्ट में बाकी बचा हुआ, 52,500 यानि 37,500 आना चाहिए, और यह 37,500 आना चाहिए, साड़े-चार लाग का, साड़े-चार लाग का, दस परसेंट पे लिया था, दस महीने का, हाँ, देखो, सेम आ रहा है, 37,500, मैच कर रहा है, अब मैं इसे बाट सकता हूँ, प्री-पोस्ट में बड़े राम से, आएए बाट के दिखाऊं, आएए बाट के दिखाता हूँ, statement of pre and post, देकना वेस, particular ratio, pre and post, देकना प्रिखाऊं, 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 याविकना प्रिखाऊं, आएए, बाट के डाट के दिखाता हूँ, सबसे पहले ग्रॉस प्रॉफिट यह मैं सेल माइनस सी ओ जी एस करके निकाल रहा हूं और इसे सेल रेशों में बाट रहा हूं और मैं सेल रेशों इस पाइव ट्वेंटीएट सेल रेशों जाकर लूँ गलब करने जादी मैंने सब्सक्राइब पांस पहले सेल तो निकाल लो नो लाख नब्यादार माइनस 594 पहले का साथ हजार दिवाइड बाए पांस इंटो अगले का 336 माइनस माइनस है प्लस कोई है डिसकाउंट टू डीलर खर्चा यह यह तुमारा माइनस एक्सेंस डिसकाउंट अलाउड यह भी सेल रेशो में लोंगा 528 23100 को लोंगा मैं इस रेशो में डिवाइड बाए तेट इंटो पांच पैंच पैंट इस तो इस उन्निस अधार छेसो डिसकाउंट अलाउड के बाद मेरे प्रसेंट डारेक्टर रेमुनरेशन तीज़ा डारेक्टर रेमुनरेशन तीज़ा पोस्ट में जाएगी अग्या रेक्टर रेमुनरेशन के बाद में पास सेलरी सेलरी मेरे पास इसका नोट है सेलरी का नोट नमबर तीन है 9 375 9 375 35625 35625 सेलरी के बाद मेरे पास है रेंट 67500 रेंट का भी नोट नमबर चार है रेंट मेरा प्री का 75 अंडरेट और पोस्ट का था साथ हजार मुझे आ रहे हैं और आगे बढ़ता हूं रेंट के बाद इंट्रस 52500 इंट्रस का भी नोट है नमबर पांजा पंदररहजार ठर्टी सेवन पांजार और और ऑर और कुछ निट्रस्ट के बाद अगा। घ्रीसेशन हें फंदरह हजार की ताइम देश्यों बढ़को को में घ्रीसेशं एक रेश्या संद्रम स्पर्लीक तो एंगान स्व 53 एंग सिस्यत्स वांसोесा शैलँ एंगष इस्यान जे एंगbrand शे उस्यानषए वान न्टी एंग विश्याती प्रुमुरी एक प्रुमुरी एक स्पन्सीट प्रुमुरी एक सिरा पोस्कुन। प्रप्रम्री एक्स पेंस 75 अर्द का सीदा पोष्ट शरीजर साथ हजार में से 75, 9375 75, 100, 15, 11, 5, 17, 5, 5, 5, 7, 5, 5, 5, 7, 6, 5, 5, 5, 5, 6, 5, 5, 6, 6 यह आ रहा है मेरा positive का 86775 यह कहलाएगा मेरा net profit है मेरा दोनों को जोड़ो 86 400 मैच कर रहा है यह था मेरा मैने बांटा सिस्टेमेटिक मैनर में जो टाइम रेश्यों में जो सेल्स रेश्यों आया होगा कोई दिकत जिल्दी बुले पका चलूंगे आना बूलो अब यह आगे बढ़ें question number हमने last करा था question number 3 कर रहा है आप यह फोर्थ पर चलें falling is the extract of the balance sheet of abhishek limited as at 31 मां 2023 31 मां 2023 को abhishek limited का balance दे रखा है capital दे रखिया पड़ना share capital में authorized है उसके 60,000 share 12% 10 रुपे वाले 6 लाग 8 लाग equity share है 10 रुपे वाले 80 लाइक बट यह तो authorized capital है issue and subscribe में 48,000 preference share 10 रुपे वाले fully paid up preference share fully paid up पांच लाग 40,000 equity share 10 रुपे वाले 8 paid up मत्तब इनसे 2 रुपे की call मंगाई जा सकती है CRR है मारे पास 2,40,000 रुपे security premium सारा cash में है इसके अलावा general reserve है PNL है 12,00,000 का एक April को company ने पहले final call मंगवा ली 5,40,000 share पे 2 रुपे की final call मंगवा ली गई है यानि 5,40,000 रुपे दो यानि 10,80,000 रुपे का लिए देर आफटर उसके बाद company ने decide कि वो bonus देंगे वन शेर फोर एवरी 4 रेट चार के बदले एक bonus यानि 5,40,000 share में 4 के बदले एक आप से कह रहा है शोदी necessary entry दे वुक्स ओ कंपनी और यह तो बड़ा राम सो जागा बच् question number 4 मैंसा शुरू करे question number 4 का Scientists No. 4 इन the books of company का नाम पढ़ते है जी किस company के इंदर कर रहे हैं एंट्रियां इतना इंदी बुक्स ऑफ पढ़ना किसकी कंपनी में चल रहे हैं अभी शेक लिमेटेड की किताबों में जर्नल एंट्री मांग रहा है हमसे आउश रूपर सबसे पहली एंट्री भाईया मैं उससे जरा पहले फाइनल कॉल का पैसा महा लेता हूं इकुटी शेयर फाइनल कॉल डेबिट तू इकुटी शेयर कैपिटर आना जी पांच लाख चालिस अजार की इकुटी शेयर पे दो रुपे की फाइनल कॉल पांच लाख चालिस जार इंटू दो यानि दस लाख असी अजार का तो पहले मैं फाइनल कॉल मंगवाने के बाद क क्या हुआ जी उसके बाद पहले तो ड्यू करिया पैसा ले लो बैंक अकाउंट डेट टू इकुटी शेयर फाइनल कॉल इकुटी शेयर फाइनल कॉल का पैसा आगया आपके बाद 10,80,000 पैसा भी आगया नेक्स्ट बताना बोनस दिया हमने कितने बोनस दिया जी चार के बदले एक यानि पांच लाग चाली सदा डिवैड़ बैचार यानि बन लैक थाटी फाइफ थाउजन शेयर बोनस दिया इंटू टैन यानि तेरा लाग पचास दार और जड़ा देखे तेरा यह भी बहुत बढ़ी आई यूज रो सकता है बोनस के लिए तो सेक्योर्टी प्रीम्म का भी इस्तमाल कर जा सकता है बड़ा राम से दो चालिस का मैंने यूज कर लिया सी आर एक पचास का सेक्योर्टी प्रीम्म जनरल डिजर्व साथ बीस का यह भी उसकर लेता हो जनरल लाग चालिस अजार पड़ रहे हैं बैले समांट वह मैंने पीनल से निकाल लिया टू बोनस इशू को मुझे इशू करना था टोटल प्वांच लाग पचास अजार का बोनस और बोनस शेयर इशू करने के एंट्री बोनस इशू अकाउंट डेबिट टू इकुटी शेयर क छाट एक हो 1350000 giose 2 1 प कि Honos Ter no Heart इस रहिए नंबध यहांने पांच लहां चालिस अजार में चार के बदले एक यानि वन लाग थटी-फाउस शेयर इस prawगो लो चार लाग पचास घू ह distintos लाग पचास अजार में रूड़ी ँसेयर को total बच्च वाला कुशन था यार क्या बच्च वाला कुशन आगे राइट इश्यू मतलब एक्जिस्टिंग शेयर उल्डर को राइट देगी कि भाए कर लो शेयर बीटा लिमिटेड ने ओफर किया वन शेयर फॉर एमरी टू शेयर अगर आपके मैं दू है तो आपको एक शेयर करी सकते हो मार्केट प्राइट जो थी है इसे कोशन नमर के ऐसे कोशन नमबर 5 सबसे निकाल लेता हूं मैं एक्स राइट प्राइस एक्स राइट प्राइस बेटे और कुछ नहीं होता एवरेज प्राइस होता है एवरेज प्राइस कैसे निकालोगे एक्स राइट प्राइस निकालने का तरीका बड़ा असान है बताना आपके पास अगर दो शेर होंगे तो मार्केट में 180 चल रहा होगा तो आपको एक शेर म मिलेगा 90 का 450 यानि 150 रुपीज पर शेयर आ गया आपका एक्स राइट प्राइज और आप से कह रहा है वैल्यू ओफ शेयर वैल्यू ओफ राइट भांग रहे हैं यानि अगर आप वैल्यू ओव राइट निकालना चाहते हैं तो कैसे निकालो के बताना एक सोच रुपे का मार्केट पर चल रहा है माइनस एक्स राइट प्राइज है थर्टी रुपीज पर शेयर का वैल्यू ओप राइट है तो अगर आप कहीं सोच रहे हो कि भाई आपको दो के बंदले एक मिल रहा है और एक सोची वाला नब्बे में मिल रहा है तो बाबुज क्यापिटल स्ट्रक्चर ऑफ अंबुजा लिमिटेड में कंसिस्ट है जी 40,000 एकुटी शेयर दस रुपे वाले ओके और 2000 प्रेफरेंस शेयर है सो रुपे वाले अच्छा जी इशू करेते हैं एक एपरेल को रिडी में बले हैं रिजर्ब में जनरल रिजर्व है एक साठ क पैनल में पड़े हैं 40,000 इंवेस्टमेंट अलांस रिजर्व है 20,000 का आउट अउट आप विड़ेंट का डिविडेंट देने के लिए फ्री नहीं है यानि ब्लाकी 10,000 का फ्री है इंवेस्टमेंट अलांस बैंक में पड़ेंग पड़ेंगा 196 प्रेफरेंस शेयर को रिजर्व एं सर्प्लस, subject to the condition कि 40,000 जनरल रिजर्ब में रिटेन होने चाहिए, यानि जनरल रिजर्ब में 160 में से 40 रिटेन होने चाहिए, तो बताना मैं कितना CRR बना सकता हूँ, जनरल रिजर्ब मेरे 1,40 चाहिए, यानि मैं 1,20 रिजर्ब कर सकता हूँ, यानि मैं 1,50,000 जो है यूज कर सकता हूँ, CRR बनाने के लिए, तो बाकी बताओ, मुझे 50,000 जार का फ्रेश इसू करना पड़ेगा, आपसे कहते हैं, जिर्मिंट डालके दिखाओ, यह बच्चों वाले कोशन पूछ रहे हैं, एक्जामपल नमर 6, बुक में भी कोशन है, सेम ऐसे, सेम ऐसे कोशन बुक में भी है, मैंने फ्रेश इसू करें, अब मैं जड़ा CRR बना लूँ, रिडम्शन तो करने हैं न बाभू, CRR बनाने के लिए मैं इस्तमाल कर रहा हूं, जनरल रिजर्व का, स्टेटमेंट ऑफ पी एनल का, इन्वेस्टमेंट अलाउंस रिजर्व का, पू सी आरा, कैपिटल रिडम् रिजर्व 10,000 यूज़ कर सकता हूं, यानि 1,500,000 रुपे से ज्यादा का CRR नहीं बन सकता, तम भी 50,000 का फ्रेश इसू कर रहा है, मैंने, पता न, आपको रिडम्शन और प्रेफरेंश के लिए दो अप्शन होते हैं, या तो फ्रेश इसू कर लो, या CRR आउट और प्रॉ प्रेफरेंश शेयर होल्डर, दो लाकष रुपे के प्रेफरेंश शेयर कैपिटल पे 20,000 का प्रीम्यम यानी 2-पीश पीज करना है, मैंने, आपि पे करा, प्रेफरेंश शेयर मैंने ऑऔर Sell कर टू बैंक, रेफ्रेंस लीजे करती है मैने ये इसको स्टेटमेंट और पीनल से प्रीमम और रिड़ंशन इसी के लिए मैंने 20,000 पे प्रीमम दे रहूं बेटे वो सेट आप भी तो करना है तो कहां से सेट आप करूंगा पीए नल से बच्छो वाला को इस यह आता है सारा पेपर मुश्किल नहीं होता कुछ कोश्चन ऐसे होंगे जो आदे गंटे में एक होगा कुछ आदे गंटे में दो भी हो सकते हैं इसलिए टेंशन मत लेना लग्की लिमेटेड की किताबों में तैन परसेंट डिबेंचर है 75 लाग के डी आरार में पढ़े है 250 अग आपको पता होगा डिबेंचर के चेक्टर में की डी आरार शुडबी 10 परसेंट डी आराई शुडबी 15 परसेंट तो डी आरार 10 परसेंट यानी साड़े साथ लाग होना चाहिए था तू लाट फुट्य है और पांच लाग और बनाना पड़े हैं डी आराई चेक करूं ग्यारा लाग पच्चिस अजार का पंदरा परसेंट है बिल्कुल परफेक्ट अमाउंट है ग्यारा लाग पच्चिस अजार इस पर 10 परसेंट का मुझे इंट्रस भी तो मिलेगा एक लाग बारा पांसो बेंक बढ़ेगा डिवेंचर इंट्रस वाले को ब्यास तों दे चुके हैं इन्वेस्मेंट को और रिडम्शन और डिवेंचर को 10 परसेंट प्रीमियम पे रिडीम कर दिया 75 पे साघह साथ लाग जादा अधर बैंकिंग ने बनाना होते यह को तो ऑखेंगा अधर बनागा अधर दिष्ण नमगर सेवें आप से जी डी आर आखाउंट बना दो चोटा-चोटा-चोटा सब्लिवी आर आई का अकाउंट बनादो और बैंक अखाउंड चलो पहले इसको यह दोनों तो बनाड़ें पर्टिकुलार अमाउंट पर्टिकुलार अमाउंट पर्टिकुलार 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 के जो अनिघ्स्त वन एसट प्सक्षों और दे तो बन इसथ उसफ जुनार है भाई जब्डस्ति थोड़ी दे लेंगे ंगे इ offenders यह गवराना नहीं है जो मांग रहे वो दे दो चुप्छाप दे दो जो मांग रहे रोना नहीं है दो जो मांग रही है रिखे लेजर में तो बैलेंस ब्रॉड रूपे धराओं के लेजर में डेटा ते धैंटिस अधार और पसेter liter लेजर में ब्रॉट डाउन बैंक के लेजर में आई गहेश 75 लाइक पड़ेते हैं सबसे पहले तो भीया मैं सबसे पहले जो मेरी डी राइए उस पें इंट्रस्ट मिलने के एंट्री बैंक अकांट एविट तो इंट्रस्ट ओन डी आर आई मेरे ग्यारा लाग 25 जार का 10 परस राई से अडल देता हूं लैडि अटर में वेक्षाल करूं लेजर में आप ए स्टेटमेंट ओस ह। ती आर इंट्री बेंक के लेजर में आजाएग दिया-लाइक?!? है और आँ मैं डिव소 करूंगा एक्स परसें डिवेंच स्थी डेने डिवेंचर में पारिंच अलगर और ना को ट्रास्वर कर दूंगा ट्रशे डियरा करेंडिव बेच दिया उसका लेजर वैसी क्लोस बैंक का लेजर बन कर लेख पड़े थे एक लाग बारा पांट सो मिला त्यारा लाग पच्छी ज़र मिला पेमेंट कर दी एक टू लाग उत्ती थाउसे बैंक के लेजर में में मेरा बैलेंस सीदी आया द लो खतम पांच मिनुड में यह कोशन भी तो इस बाड़ दाव प्रेपर में यह 25 नंबर के कोशन आ जाते हैं यह जबनाना मद 10-10 नंबर के कोशन आते हैं और वैसे यह डेंशन और देमशन और दिमेंशन में जा रहा है तो इस बार तो जरूर आएगा यह बड़ा फियर को अगया investment accounting मेरा फिवरेट एक एपरल को अल्फा लिमेटेड के पास एक लाख इकुटी शेर थे बीटा लिमेटेड के पंदरा रुपे काई था नॉमिनल वैली दस रुपे थी जून को अभे भाई ये मॉड्डिल का कोशन है तो कैसी आटी भी बनाएं आदे कोशन तो मॉड्डिल के डाल दिये इन्होंने उठा उठा के बीज जून को मुझे तो कोशन ही आद है बताए आप कोई पहले बीच मे ये मॉड्डिल का कोशन है रहे है इस चैप्टर को कराया हुआ है इस पूरा चैप्टर उसमें भी कराया था मैंने कोशन डीटा लिमिटेड ने बोनस दिया वन शेर फॉर एवर सिक शेर एक लाग पहले थे बीस अजार ही हो गए एक लाग बीस अजार पे छे के बदले एक चाहे तो ट्रांसवर कर सकता है वन थर्ड इसने उमंग को दे जिया दो रूपे में माकी खरीद लिए आप से करें इंवेस्ट्मेंट कर बनाओ क्या बच्छो वाला कोशन है क्या बच्छो वाला कोशन है को इस नमबर एक चल दिया लिए साल कब चालो और रहे जी एक एप शेर थे एड़िरेट 15 वाले यानि 15 लाग के फिर बीस जून को मैंने परचेस करें ट्वेंटी थाउजन खरीदे ना बीस अधार खरीदे एड़िरेट 16 यानि तीन लाग बीस अधार के खरीदे इसकी एंट्री इन्वेस्ट्मेंट टू बैंक यह मेरा तरीका है चार्ड बनागी करने का बेस्ट तरीका होता है यह बेस्ट चेक करके देखना है यह पूरा का पूरा चैप्टर वाईटी पर पढ़ा हुआ है पूरा का पूरा चैप्टर वाईटी मतले यूट्यूप एक अगस्त को बोनस ओफर हुआ छे के बदले एक एक अगस्त को bonus मिला 6 के बदले एक तो टोटल एक लाग 20,000 share है मेरे 6 के बदले एक यानि 20,000 share as a bonus मिले इसकी entry investment to bonus एक अगस्त के बाद 31 अक्टूबर को राइट मिला साथ के बदले तीन हो 31 अक्टूबर को राइट offer हुआ हमारे पार टोटल एक लाग 40 हो चुके थे साथ के बदले तीन यानि 60,000 share offer हुए जिसमें से acquire करने है तो acquire कर लो sold करने है तो sold करो वन थर्ड इसने बेच दिये 20,000 उमंग को बेच दिये 2 रुपे में हाँ उमंग को बेच दिये 2 रुपे में और बाकी 40,000 खरीद लिए एट दिरेट 15 और चालिस दार उमंग को बेच के खरीदे उसकी एंट्री इन्वेस्टमेंट टू बैंक और जो उमंग को दिये उसकी एंट्री बैंक टू पीए लाग बस खरब ना इसके बाद डिविडेंड मिला ना पेचा कुछ नहीं करा भाई चुप चाप इन्वेस्टमेंट का आग प्रैकेट में शेयर्स क्या चोटा सा बच्चो वाला कोशिंग यहां कि इतना चाले चुटिकुलर नंबर्स अब दिविडेंड का तो कॉलम ही नहीं है इतने चुटे ड़र की कॉलम के बना रहो है नंबर और रमांट डिविडेंट अही नहीं कॉलम की क्या जूरत है जब डिविडेंड है ही नहीं तो डिविडेंड के कॉलम की क्या जूरत है डर डर के बनाने का फायदा नंबर अमांट डेट पर्टिकुलर नंबर और अमांट आज हो जन्दी सबसे पहले मेरे पास एक अपरल 22 को तू बैलेंस बीडी पहले से पढ़े थे एक लाग पंद्रा लाग रुपे के फिर मैंने बीस जून को दुबारा खरीदे तू बैंक करके मैंने खरीदे 20,000 खरीदे शेयर, I guess 3,20,000 के, हाँ जी 3,20,000 के, फिर मिर को बोनस मिला, investment to bonus, 1 अगस्त को, 1 अगस्त को 2 बोनस, मुझे 20,000 शेयर मिले, जिसके लिए मैंने पैसे कुछ नहीं दिये, फिर मैंने दुबारा खरीदे, 31 अक्टूबर को, 31 अक्टू को टू बैंक, मैंने खरीदे 40,000 शेयर, जिसके लिए मैंने पे कड़े, 6 लाग रुपे, और वो पी एनल वाली तो यहां आएगी, that's all, खतम कहानी, 31st March 23 को, बाय बैलेंस, सीडी करके, देख लो, मिर बश कितने है, 1,80,000 शेयर है, रहते तो, विच आवर होता है, अगर यह current assets होते तो, अगर यह current investment होती, whichever is lower होता, बट मिरको नहीं बताया, तो मैं whichever is lower करनी सकता, यही CD कर लो, यही मान लो कि यह lower है, 24,20,000 is your CD, this is your balancing figure, that's it, खतम question, क्या बच्चो गाला question नहीं है, नाइन था, पढ़ना जी, अनिमेश लिमिटेड कॉर्ट फायर और 22 जन्वरी 2023, 22 जन्वरी 2023 के आप अनिवाश के आँ आग लगी, पर यूट्यूब पर चेक करो, यह चैप्टर भी मैंने पूरा यूट्यूब पर डाला हुए, पूरा चैप्टर, यह कोशन मैंने क्लास में कराया हुआ है, यूट्यूब पर, पड़ो, 31 मार्च को मुझे क्लोजिंग स्टॉप दे रखा है, तेरा लाग, 23,200 है, टी वन का ओपनिंग, टी वन का क्लोजिंग, और 9,62,200 है, टी वन का ओपनिंग, एक एपरल से लेके, आग लगने तक की मेरी परचेज है, 34,82,700, पिछले साल की है, 45,25,000, क्लास में कराया था, एपरल से चोरी करिया, 18 अगस तक, बताओ, एपरल के 30, माई के 30, जून के 30, जुलाई के 30, अगस के 30, एक तो चालिस दिन चोरी की है, और यानि 20 हफ़ते चोरी की है, और 20 हफ़ते इंटू 2000, यानि 40,000 की कैस सेल की चोरी की, सबसे पहले मैं ट्रेडिंग अकाउंट बनाऊंगा पिछले साल का यह ट्रेडिंग अकाउंट होगा लास्ट यह का किछले पूरे साल का जब कोई आग आग नहीं लगी ती चलो जिए पर्टिकुलर अमांट पर्टिकुलर अमांट शुरू करें जी सबसे पहले टू ओपनिंग स्टॉक इस साल का ओपनिंग स्टॉक है मेरा नाइन सेटी टू टू हंड़रड नाइन सेटी टू टू हंडर परचेज इस साल की परचेज में कोई घड़बड भी नहीं है करेंट यह की परचेज में गड़बड है ना जुलाई वाज़े पिछले साल की परचेज थी 45,25 थाउजन इस ताल की सेल में घड़ पड़ है लास्ट जेर तो बिलकुल ठीक थी लास्ट जेर की सेल थी 52 लैक पाई क्लोजिंग स्टॉक आजाओ जी क्लोजिंग स्टॉक है मेरा 13,27,200 इसको बंद करिये और जरह फटा-फट ग्रॉस प्रॉफिट निकाल दीजे बैलेंसिंग फिगर इस तो लाक चालिस अजार का मेरा प्रॉस प्रॉफिट रेशो निकालना बाभू जरह दस लाक चालिस अजार डिवाइड बाई लाक इन्टू 100 कितने पर्सेंटेज रहा रेशो निकालना रेशो जल्दी वाव मेरी रेशो आ रही है बीस परसेंट ग्रॉस प्रॉफिट इसी का इस्तमाल करूँगा मैं अगला ट्रेडिंग अकाउंट बनाने में जो की होगा एक एपरेल बाइस से जब आग लगी जिसक लग ट्रेडिंग टू टू मामा की बात नहीं रही है टी टू की बात हो रही है पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट आज जड़ा इसमें थोड़ा बहुत चीज़ें ठीक करनी पड़ेंगी आखी तो कहानी बहुत असान है आओ तू ओपनिंग स्टॉप की परचेश थी इस साल की परचेश थी मेरी 3482700 जिसमें से मैंने एडवर्टाइजमेंट के लिए एक लाग का गुड्स बांटा था जो मेरी परचेश में से माइनस हो जाएगा 33,82,700 जिसमें मैं कैश चेल जो कैशियर ने चोरी की थी वो मैंने 20 हफ्तों की 2000 के हिसाब से 40,000 वापिस जोड़ दी 49,57,000 अगर मैं ग्रॉस प्रॉफिट खुद डाल दूँ विच इस 49,57,000 का 20% 20 परसेंट विच परसेंट विच इस नाइन लैक नैंटी नाइन थाजन फॉर हूंटर थे रलक्स माइनस मेरा प्लोजिंग स्टॉक आजाएगा बैलंसिंग फिगर 7,44,300 ले जाएगा यह रहा मेरा क्लोजिंग स्टॉक जिरो आग लगने वाले दिन जला क्लेम निकालने के लिए नहीं बोला तो क्लेम निकालने मत बैठ जाना कोश्चन ने बस यह बोला है बताओ कितना स्टॉक जला है ले मिरे बस ने बैठ जाना कोश्षण ने क्लेम निकालने को ला ना तो पॉलिस हैं ना सेलेज है कुछ भी नहीं बहाए मेरे पास क्लेम तो नहीं निकल सकता यह निकल सकता था मैंने निकाल दिया अब आगे बड़े रुकना नहीं है भाई सारा कंप्लीट करेंगे आटीपी पढ़ना पॉलिंग पर्टिकुलर रिलेटिट टू हायर पर्चेस ट्रांजेक्शन ठीक है एक्स ने पर्चेस करी तीन कारे वाई से एक्स हो गया हायर पर्चेस अधर वाई हो गया वेंडर जो है वह लगाता है 20% WDV के हिसाब से तू कारों की वेल्यू मान रहा है कैश प्राइज लेस ट्वेंटी पर्सेंट डैपरिसेशन अंडर यह बोल रहा है मैं तो 30% लोगा हायर वेंडर ने 5000 उस पर रिपेयर के खर्च करें और उसे 85 में बेच दिया आपसे कह रहा है कोई लेजर मत बनाओ यह बताओ दो कार जो लेके क्या उसकी वेल्यू क्या यानि एसेट गॉन क्या है बुक वेल्यू कार लेफ्ट कितने की कार निए पर बची प्रॉफिट रॉफिट रॉपफीट लॉस हायर पर्चेजर को क्या हो गया और अण टू का टेकन वैक अप्र रॉफिट लॉस अभी निकाल लेते हैं दो मिल लगेंगे तो बड़ा आसाब पार्शल री पोजेशन का कैस है पार्शल री पोजेशन को शें है 10 अब निकालते हैं वैल्यू ऑफ एसेट टेपन ओवर जो लेके गया उसकी वैल्यू क्या है अब निकाल लेते हैं दो कार लेके गया है अब कर देट दिया उसने हमें कब खरीदी थी हमने कोई डेट है मेरे पास टेट नहीं है एक कार थी एक लाग की दो कार वे टोटल दो लाग की मैं इस पर दो बार डेप लगाऊंगा विच इस ट्वेंटी परसेंट डबल्यू डीवी के हिसाब से दो साल बात लेके गया तो दो साल की टप लगाऊंगा ना दो लाग का ट्वेंटी परसेंट होता है पहली बार चालिस अजार एक शाट का ट्वेंटी परसेंट इस बत्तिस अजार है यानि जब वह मेरे से मेरी दो कार लेके गया तो मेरी किताबों में उस कार की वैल्यू थी ना एक लाग अठाईस यह मेरी चले गाई दो कार लेके चला कि अधिया वेल्यू ऑफ वन का अफ्टर एक नहीं अपकर ने के बार एक नवर के बाद एक शुब बचस की वैल्यू क्या है एक कार की वैल्यू थी एक लाख रुपए इसको भी दो साल बीच चुके हैं अगर दो साल बीच चुके है तो इस पे भी दो बाट लगी होगी 20 परसंट के हिसाब से वह भी डबल्यूडीवी तो एक लाग का बीस हजार असी हजार का सोला हजार एक कार की वैल्यू क्या बची होगी छीन लेकर बचे इतने की वह मेरे से लेकर कार के बचेए इतने मेरे पास कार की तरीका मुझे क्या प्रॉफट लॉस उन रीपोजेशन में क्या प्रोफट बचैशन बड़ा तरीका है आप निकाल लो एसेट कितने की गई और लाइबिलिटी कितने की गई इसी का डिफरेंस प्रॉफिट लोस होता है बताओ मेरे पास से एक एक लाख वाली दो कार गई दो लाख रुपे की जिस पे मैंने डेप लगाया है 20% के हिसाब से दो सालों का डवल्यू डीवी मैंने लगाया है एक बार 40,000 और एक बार 32 मेरे पास से जो एसेट गई है उसकी वैल्यू वन लाख ट्वेंटी एट थाउजन है उसने यही काम करा उसने एक लाख की दो कार ल साथ हजार पहले साल और अगली वार दो लाख का तीस परसेंट साथ हजार और अगली वार 42 मेरी एसेट की वैल्यू बची 98,000 उसके हिसाब से जल्दी बता दो वन लाख ट्वेंटी एट थाउजन माइनस नाइंटी एट थाउजन वैया 30,000 का मेरे को लॉस हो गया मेरी एक लाख 28,000 की चीज वह खाली 98,000 की मांग रहा है तो बहिया मेरे तो इतने लॉस होगा अब बस मुझे इतना बता दो प्रॉफिट स्लैश लॉस ओन सेल टू हाय वेंडर वेंडर को क्या हुआ उसके पास गुड्ज री पोजेज्ड की वैल्यू आई होगी नाइंटी एट थाउजन जितना उसने लाइबिल्टी गौन लेके गया प्लस इसमें एक्सपेंस करे उसने गुड्ज की वैल्यू के उपर कितने के खर्चे करे पांच अजार के नाइंटी एट थाउजन की चीज़ पे पांच हजार का खर्चा करा भाई ने यानि एक लाग तीन हजार की चीज़ को सोल्ड करा 85,000 में वो भी कर है बताओ 98,000 में इसे टेक ओझिछन का नियम हो गया था ह। चले जी डेपार्टमेंटल के कॉशन आग रहे हैं जिनके पढ़ना डेपार्टमेंटल का कॉशन क्या कह रहे है पढ़ना भी ऍपार्टमेंटल का कॉशन क्या οख तक के तेख समिशन और प्पैण मेуска तु दपार्टमेन्ट पी और क्यों चलेजिए समय के दो डिपार्टमेंट पी और क्यूंट के जिए सब्रूद ई कोश्चन है क्लोथ और रेडिमेट या फिनिश्ड और लैडर वाला कोश्चन है अब इस सारा का रटीपी मॉड्यूल से बना दिये के इनों ने रटीपी किस बात क्यों है फिर बार बार क्या कहता हूं पूरा पेपर मॉड्यूल में साथ है इनकी खुद की रटीपी तो यह म परचेज है सप्लाइग कर रहा है तीन लाग का माल किसने किसको दिया बताओ पी ने क्यों को माल दिया पी के लिए सेल क्यों के लिए एक्सपेंस है बेजिगा है को लोग स्टॉक है तब वैल्ली ओ स्टॉक इन दी फरनीचर डिपार्टमेंट कंसिस्ट 75 परसेंट यानि कं परसेंट का ट्रेडिंग पीनल बना दो आओ बनाए या यह बुक का कोश्ण है यार कोश्ण नमबर 11 11 यह दस है 11 पहले मेंट डिपार्टमेंट का ट्रेडिंग अकाउंट बना कि यह बढ़ाई करके ट्रेडिंग पेनल कंबाइन अलग बनाने ट्रेडिंग पेनल तो कंबाइन बन सकते हैं जन्रल पीनल अलग बना देंगे क्या दिख करें तरफिकुलर डिपार्टमेंट पी डिपार्टमेंट क्यू पर्ट Exchange भीम ट्रेडिंग पेनल कमाइनंग के में हो कि कि टेंगे कि ओपनिंड बनाटम का और पचास अजार को में स्टॉक है एक का तीन लाग एक का पचास अजार के बाद सेल है पर्चेज है बीस लाग और पंदरा हजार टू में पर्चेज है बीस लाग और पंदरा हजार कोई डारेट एक्सपेंस हो वेज़े साथ हजार और बीस लाग वेज़े साथ हजार और पीस हजार सेल आजब सेल सेल चौबिस लाग और चार लाग चौबिस लाग और चार लाग टू ट्रांसफर टू डेपार्टमेंट यहां जाएगा बाए ट्रांसफर टू डेपार्टमेंट तीन लाग का माल पी ने क्यों को दिया पी के लिए तीन लाग इंकम है और Q के लिए यही तीन लाइक एक्सपेंस है ठीकिए जी जिस को बंद करो और ग्रॉस प्रॉफिट निकाल तो जल्दी फटा फट बैलेंसिंग जिए कर निकाल रहों ग्रॉस प्रॉफिट तो चौविस लाग तेंग दोला माइनस कह cortisol पांच लाग 40,000 का प्रॉफिट आ रहे है रहे हैं और इस चाह लाग Catuje दार माइनस पचास जार माइनस पंदरा माइनस दी माइनस दी 75,000 का प्रॉपिट आरे यही ग्रोस प्रॉपिट मैं नीचे पी एनल में ट्रांस्फर कर रहा हूं इसका पांच चालिस और इसका 75,000 का आज यह जड़ा बाकी एक्सपेंस डालता हूं अगर कोई थे तो सेलिंग एक्सपेंस थे 20,000 और चेज़र के एक्सपेंस दी सदार और चेज़र और कुछ और कुछ और कुछ और कुछ नहीं खता तो बस नेट प्रॉफिट निकाल सकता हूं पहले वाले का नेट प्रॉफिट आ रहा है पाँच लाग 20 जार और सेवन्टी फाइज हाजन बाइनुट हेजर इसका आ रहा है 69000 का इसके लिए बनाना पड़ेगा जनरल पी एनल अकाँ कि अने ब्युक्रॉट या और टाना पड़ेगा कौन किस को माल देता बताओ डेता है क्यूँ को कि क्यूं को प्रॉफिट जोड़ के देता ओगा तो क्यूंगे चॉपमें अपड़ेगा ले पाने सोल में बे दौनों में होगा सबसे पहले तो मैं नेट प्रॉफिट ट्रांसवर रहा है नेट प्रॉफिट पी का इतना रहे क्यूंग पी का पांच बीस क्यूंग का सिक्स्टी नाइग मेरा टोटल प्रॉफिट आ रहा है तू में आ जाओ जनरल एक्सपेंस थे ना जो अनलोकेटिड थे कोई कोई ऐसे एक्सपेंस भी जो अनलोकेटिड थे मेरे को याद है कोशन में एक लाग दस अजार के अब मुझे अन्रिलाइस प्रॉफिट निकालना है जिसको मैं स्टॉक रिजर्व के नाम से लूँगा क्ल लेना है मुझे अब इसके लिए नीचे नोट बनाना पड़ेगा आये नोट बन अन्रियलाइस्ट प्रॉफिट लूँग पहले ओन क्लोजिंग स्टॉक ले ले तूं क्लोजिंग स्टॉक पहले मुझे जीपी रेश्यो चाहिए होगी यार जीपी रेश्यो पता लगेगा अब लगेगा कितना प्रॉफिट जोड़के दिया उसने तो सिंपल से तरीक ऐए जीपी अकॉण में से इंटु हंडडर कितना ग्रोस प्रॉफिट है पी का पांच लाग चालिस अदार और पी की सेल के जरह बताना पी की सेल ट्रेडिंग अकॉण में जाओ पी की सेल का इस बाता है आगे वीज परसेंट का अगे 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 लाइज प्रॉफिट ओफ पी इन डोजिंग डॉप तॉप अविक यू के क्लोजिंग डॉपित बता बहुत जाएगा क्यों का क्लोजिंग डॉपित साथ हजार में 75% माल हमारे जिस पर दीस परसेंट का प्रॉपेट होता है कि सब्सक्राइब बाबु 75% कोश्टन में दे रखा था कि फिनिज्ट डिपार्टमेंट में 75% बुड़ दिपार्टमेंट से आता है 25% अब यही मैं अन्रियलाइजड प्रॉफट और इन ओपनिंग स्टॉक आफ क्यूं निकलोगे कैसे कारोगे कि कीउक्त पक्षास हजार पचास हजार पे पिछली बार भी कंटेंट रिशो 75% परसेंट इन तो पिछली बार की जीपी रिचव अगर है पंदरा परसेंट एंड लास्ट यर की तो वो ले लूँगा नहीं तो बीस परसेंट ही माल लेता इस बार वाली पचास अधार के सेवंटी फाइव परसेंट का पंदरा परसेंट 5625 यह मेरा ओपनिंग स्टॉप टो गया 5625 उठाके लिए जाओ ओपनिंग का 5625 प्लोजिंग का नौट रश्ट फाइव लेक्टी नाइन थाज़न 5625 माइनस एक गात दसदार माइनस नौट फॉर लैक सेवंटी फाज़न 625 इस माई प्रॉफिट टू कंपनी जो फाइनली आय चैक कर लेना क्लोट रेडिमेट और उसके नाम से करती है प्रांच को सेंड करती है यानि 1 by 5 soit का तो सेल का 1 ब्रांच पेख करता हैuhan to cash collected from the debtor से पैसा प्रस्पा से आता है उससे अपने खरचे ब्रांज भी चरटा है और कर देता है बैलेंस पैसा केश को बीस हजार अपने पास रखने के बाद यह रहां से पहेच से पीस हजार का ओके स्टॉक दे रखा है फर नीचर दे रखा है विरिंग दा इयर 31 मां तेज को इन्वाइज करे गुड्स ब्रांच हैड ऑफिस ने ब्रांच को 2 करोड 64 लाग के दो करोड 64 लाग का माल विजवाया आउट विच गुड्स रिसीब आइड ब्रांच सेंड बैक तू गुड्स कॉस्टिंग वन लैक फॉटिवर वन लैक फॉटिवर का माल पसंद नहीं आया वापिस कर दिया रिटन अधर ट्रां सब्सक्राइब ने हमारे एक्षो डारेट माल विजवा दिया वही नाइस ब्रांच ने परचेस करा था एक फरनीचर दो लाग का जिसकी पेमेंट एक्चो का कर्चा माने जाएगो 31 मार्च को ब्रांच के एक्सपेंस बाराजार अभी भी आउटस्टेंड है और कैश इन है विजवन 20,000 साल के एंड में 20,000 का ही कैस है फरनीचर इस सब्जेक्ट टूड़ेशन 16 परसें डव्डी भी आप से खहरा ब्रांच अकॉन बना दो मेरे पास अगर देखा जाए तो ओपनिंग में एसेट है कैश क्लोजिंग एसेट भी सब्सक्राइब का पी नहीं है प्रांच अकाउंट तो बाद में बनाऊंगा कॉश्ण अमबर 12 में पहले मैं बेटर अकाउंड बना लूं और स्टॉक अकॉट बनाकर उनका सीडी तो निकालनू यह पता कौन से आया ब्रांच अकाउंट में आदा आपको दो ब्रांच होती है डिपेंडेंड़न औरिंड पर्टिक्वुलर अमाउंट पटिकुलर हो। ढाटर के लेजर में टू बैलेंस बीडी का बीडी तो है मेरे पास खिए 1 तौंजंट सी कर लो भीडियों टैटर का सीडिए मुझे दिदरना यह ढूला है बैलेंसिंग फिगर ममेरें डाटर के लेजर की जानकारी। सबसे पहले उपर कोई जानकारी है नहीं हमाई। की जानकारी गूड प्य जाने से कुछ नहीं होता क्रेड़िट सेल है 6-2-8-0 क्रेड़rios डाटरिक क्रेड़िए चैनि फैक्स तु अटो से कलेक्शन इतना debtor से पैसा आया, bank to debtor entry होती है, debtor के लिए ज़र में, cash discount, discount allowed 116, buy discount allowed 116, entry बनी इसकी discount to debtor, discount allowed to debtor, return by customer directly to HO, HO को माल वापिस किया, buy sale return to HO, इन्होंने directly HO को माल वापिस कर दिया, है तो sale return ही लेकिन 204 कमाल है, हमें देने के वज़ा, HO को देने जाके जली लोग, bad debt हो गए हमारे 74, bad debt to debtor, debtor के लेजर में, buy bad debt 74, लो जी, मेरे पास 768, प्लस 6280, माइनस 5684, माइनस 116, माइनस 204, माइनस 74, 970 का balancing विगारा गया, मेरे debtor का CD, यह गायाप से मैं ने ढूल लिया, फिर बनाता हूं stock account, क्योंकि stock का CD भी गया गया गया, निकल सकता है, stock का CD निकलने में क्या है, पस यह देख लो, ब्रांच में कितना माल आया, कितना माल गया, कितना माल बचा, यह बता लग जाएगा, यह तो असान है, पता करना, मुश्किल थोड़ी है, ब्रांच पे कितना माल गया, यह पता करना कोई मुश्किल काम है, बच्चो वाला काम है, टू, बैलेंस, बीडी, stock का opening, बाइ, बैलेंस, सीदी, stock का close, ब्रांच में stock था, शुरुवात में 2160 का बड़ा stock था, 2160, closing balancing figure है, जिसके लिए मैंने बनाया, एक्चो से माल आएगा, तो stock बड़ेगा, two goods sent to branch, head office जो ब्रांच को माल भिजवाएगा, तो stock बड़ेगा, 26,400 का माल है, इन थाउजंस करो न, फिर पसंद नहीं आया, 144 का माल वापिस कर दिया, stock कम हो जाएगा, buy goods return, two actual, 144 का माल वापिस कर दिया, cash sale करने से stock कम हो जाएगा, buy cash sale, और credit sale करने से भी stock कम होगा, भही हम तो stock देख रहे हैं, stock आया या गया, माल आया, तो debit में, माल गया, तो credit में, simple सी बात है, stock के cash एड़ा बढ़ती है, तो debit कम होती है, तो credit, में 400, minus 6280, 2736 का stock बचा होगा, last में, calculation चेक कर लेता हो, पता नहीं, पता नहीं हो, पुरी महिनद कर लोगा, calculation कर बढ़ती है, यह जा रहे हैं, तो ब्रांच का cash account भी बना लेंगा, पता लग जा रहे हैं, ब्रांच के पास इसने बूला है, opening में cash है, ब्रांच के पास closing में cash है, यही तो बूला है इसने, ब्रांच के पास opening में भी 20,000 का cash है, closing में भी 20,000 का cash है, match करके देख लेते हैं, या at least वह पता कर लेते हैं, कितना पैसा इसने actual को भिजवाया, remittance, to balance BD, हमारे पास 10,000 opening में, buy balance CD, 10,000 closing में, इस सारी calculation 1000 में होगी है, सबसे पहल cash sales से पैसा आया होगा, और I guess collection से पैसा आया होगा, collection from debtor, cash sales से आया, 9400, debtor की collection से आया, 5684, पैसा expense pay करने से गया होगा, और remittance to echo, और जो echo को भिजवाया होगा, उस से गया होगा, और कोई तरीका तो नहीं है, पैसा जाने का, expense pay करें थे, branch expense 12,000 पे नहीं होगा थे, expense pay होगे थे, 1684 के, और remittance to echo मुझे मालूम नहीं है, पैसे का और जाना 12,000 अभी पे नहीं होए, 2,000,000 का उन्होंने echo ने खरीदा था, that's it, that's it, remittance निकल ले तो, 20 प्लस से यह काम होते थे जब मैं सिखाता है और मुझे पहली बार देख रहे हैं और ruling लेकिन अगर आपने यह चैक्टर पढ़ा है तो आपको पता हुए चे काम करते थे डाटर में क्या क्या चे काम मैंने सीकोंच बना रखने चीज़ होगे सबसे पहला काम सारी संड्री assets के opening transfer करो opening हमारे पास साल के शुरू में क्या-क्या था cash था stock था टेटर था और furniture था मुझे आ रहे है चारी चीज़े मुझे यह भी आ रहे cash 20 का था बाकी देख लेता हम बाकी हाद नहीं है cash 20 का stock 2160 और टेटर मेरा था 768 768 और यह हजार का इस 2160 768 और हजार 3948 के एसेट के opening तो फिर एसेट के closing डाल तो बाइस संडरी एसेट ब्रैकेट में closing पहला काम एसेट के opening दूसरा closing cash stock डेटर और फरनीचर cash थो भी भी 20 का है stock मैंने stock की अकाउंट से निकाला था 2736 2736 डेटर मैंने डेटर के लेजर में से CD निकाला था 970 फरनीचर निकाल लेता हमारा फरनीचर शुरू में था आठ की डेट यह हो गई और 168 की डेट लगेगी 1200 में से 168 की डेट लगा दी और जो फरनीचर मेरे पास दोसों का मैंने नया खरीदा एक चोने का जीजा ना मेरे लिए 1200 का फरनीचर हो गया नये वाले पर मैंने डेट लगाई तीन महीने की वह आठ हाई आठ हजार तो इस वाले किया यह एक लाग साट जार उसकी आठ जार टोटल वन लाग सिक्स्टी एट थाउजन माइनस करके मैंने लुए लाग सेट के ओपनिंग आ गया लाइबिल्टी का ओपनिंग तो नहीं है लेकिन हाट वॉसंट्री लाइबिलीटी मेरे पास लुजन जनूर आउट्स्टेंडिंग एक्सपेंस एक्शों की कुछ लाइबिल्टी एंड पेंडिंग रहेंगी ना ब्रांच की काम होता है एसेट का ओपनिंग दूसरा एसेट का क्लोजिंग लाइबिल्टी का ओपनिंग एगर हो तो तीसरा काम गुड्स सेंट टू ब्रांच हमने ब्रांच को माल भिजवाया था 26 च्शार सोगए अगला काम होता है patern that lotta गुट्स रिटर्न टू एक्चु एक्चु को माल हमने 144 का हम ने लेठेटर ने दिया था 204 टोटल हमने कितना मल वाफिस कर दिया 144 दोसोचार 348 का माल पहला एस post का ओपनिंग दूसरा एसेट का क्लोजिंग तीसरा गोड सेंग चौथा गोड रिटर्ण पांचमा बाय बैंक रेमिटेंग यह भी मैंने कैश के लाइजर से निकाल लिए तेहीं सदार चार सो हमने एक्चो को पैसे बिज़वा दिए छटा कांग एक्सपेंस एक्चो ने वारे लिए कोई खर्चे पेंग निया है दो लाग का फरनीचर खरीदा आप जरह मैं बन बैसेट अटाओं उपनिंग इटाओंगा तो बाइ स्टॉक रिजर्फ 2160 का 1x6 2160 का 1x6, टीन साइट गुड्स सेंट का टादू, ऑई गुड्स सेंट 2600 का 1x6, 4 जगा से प्रॉफिट अटता है, ओपनिंग स्टोख, क्लोजिंग स्टोख गुड्स गुड्स रिटन इन 4 जगा बोट्रेटां सेट आट ओपनिंग स्टॉब करूंग सेंड गोड्व रिटन गोड्रेटान है 348 का वन बैए सिख्स 58 और क्लोजंग स्टॉब का टू स्टॉब्स हम बस इसको बंद करो प्रॉफिट निगार 348 प्लस 23400 प्लस 360 प्लस 4400 प्लस 4758 मैनस 3948 मैनस 26400 मैनस 200 मैनस 58 मैनस 456 मैनस 12 बारा सो था ही शायद बारा सो नी बारा अजार को तो बारा रुपे हो जाएगा ना खाली कि लिए तो प्रॉफिट आ रहे मेरा तू प्रॉफिट तू कंपनी बैलेंसिंग फिगर तू वन नाइंट तू लो जी ब्रांच का कुश्चन के हो गया मुझे करना था मैंने करके है लिए अ क्ल इरीटर के सीदी के लिए ऐसे कट में डाला गुड्स रिटेंट डाला उसके अलावा रेमिटेंस डाली जो पैसा बजवाया खर्चे डाले फिर मैंने चार जगाशे प्रॉफिट अटा दी है क्या बच्चो वाले कोशन नहीं आ दिए तो करींट नहीं का ऊपनिंग और चलोजिंग धूरेटर का ओपनिंग है is that क्राइटर का AuPen Wing के क्लोजिंग धून ईंट है आर्फ आॉट सेंडिंग पिछले साल वाला उता है प्लश माइनस ताल वाला फश मेंस वाला प्लस पिछले साल का प्रिपेड खर्चा इस साल का उठ रहे है कैश को अपनी क्लोजिगा बैंक को अपनी क्लोजिगा क्लेक्शन फ्रॉम डेटर से पैसा आया तेइस लाग चाली सदार धाई परसेंट देने के बाद यानि पता आपको यह जो अमाउंट है यह 2.5 परसेंट देने के बाद है यानि यह 97.5 है डिसकाउंट निकल जाएगा यह 2.5 परसेंट देने के बाद थे भाई परसेंट देने के बाद इसका मतलब यह 97.5 है तो 100 क्या होंगे मुझे पतला अग्या 24 लाग होंगे यानि मैंने डिसकाउंट दिया होगा जरूर कितने का साथ हजार का डिसकाउंट अलाउड है मेरा वेरी नाइस पॉइंट यह न 15,68,000 अगर 98 है तो 100 कितना 16,00 लाग आया 15,68,000 अगर 98 है तो 100 कितना यानि क्रैटर से 16,00,00 मिलने थे उसने हमसे 2% का हमें डिसकाउंट दे लिए देने थे 16,00,00 हमने 2% का डिसकाउंट यानि 32,000 का डिसकाउंट लिया यह डिसकाउंट रिसीव है मिरा बार प्रोसीड फ्रों लाग पिन्टालीस अजार पे हमें तो लैग फॉर्टी फाउजन अगर नाइन्टी एट ए तो हंडर्ड कितना विद्ध भाई लाग मिलने चाहिए थे बी आर के पांच अदार का डिसकाउंट अलाउड कर दिया है चलो चलो वैरी नाइस प्रोप्राइटर की ड्रॉइंग दे रखिया फर्नीचर पर्चेस कर र से जो है पर प्रॉफिट कमाते है कॉस्ट का फिफ्टी परसेंट वन बाई टू कॉस्ट का कैपिटल इंट्रीड्यूज दूरिंग दे एर दी पर प्रप्राइटर भाई चेक वस ओमिटे टू रिकॉर्ड इन कैश्बुक दो ता बैंक वैलेंस ऑफ तीन अजार और 31 है कि हमने रिकॉर्ड नहीं किया चलो परचेश सेल सारी क्रेडिट पर हैं ब्यूरिंग दे यर बैलेंस बीयार चार लाक के ड्रो करें आउट अफ दिस असी हजार के बीयार एंडॉस कर दिये थे क्रेडिटर को सोलह हजार के बीयार डिसॉनर हो गया थे बाई दी डैटर अ मिरे साथ बागो लोग चार लेजर बनाने के लिए तयार हो जागा कोश्ट नम्बर के स्पोर्टी नहीं है कि यह थोड़ा बड़ा है कि यह पिछले साल की बनाने पड़ेगी चलो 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 सिंगल एंट्री मेरा पूरा पूरा बड़ा प्यारा चेप्टर है सिंगल एंट्री पड़ यह भी हटा दिया गया इसे उठाके भी foundation में लिए पतानी foundation वालुसे इनको क्या नफरत थे इतने टेले टेले चेप्टर फांडेशन से बताओ शिंगल एंट्री फांडेशन में डाल दिए舒ण में डाल या सब्सक्राइब बेडे caffeine को कोई हैं क्या कर सकते हैं कि तुम्हारा पेपर इस साल असान बनेगा MTP, RTP और accounting standard मेरा ये RTP एक ये एक और में issue करूँगा बिलकोल एक हकते के अंदर अंदर एक हकते के अंदर अंदर एक और RTP issue करूँगा मैं ठीक है एक और RTP की video आईगी बस आप मेरे वो accounting standard का note कर जाओ ये वाला RTP देखके जाओ मैं जो भी अभी upload कर रहा हूँ ये वाली एक मैंने MTP solve करी है अभी late test series 1, series 2, दोनों MTP solve करी है मैंने बट वो मैंने MTP solve करी है an academy के special class में उसका link मैं आपको इस class के नीचे डाल दूँगा इसके description में MTP बस आपको करना क्या है paper से पहले जो 4 दिन practice करोगे न और एक और जो दूँगा वो और MTP जो मैंने special class में करी है वो बस MTP 1 MTP 2 RTP 1 RTP 2 और मेरे accounting standard का video देख जाना बिटे exemption आजेगी मैं guarantee देता हूँ 100% exemption आईगी चला डेटर के ledger में 2 balance BD by balance CD मेरे फ्याल से डेटर का BD तो इन्होंने मुझे दिया था CD नहीं दिया था डेटर का BD 640 CD नहीं है CD is the balancing figure डेटर BR का 2 balance BD I guess इसका BD तो था ही नहीं CD मुझे ढूंबने CD is the balancing figure डेटर का BD CD 446 चेला रेटर का B balance BD 444 और 2 balance CD छेला चेला लोट चेला BD CD दोनों देजिए ग्रेटर के cash bank तो मैं combine कर रहा हूं 2 balance BD cash bank का जोड के combine डाल रहा हूं मैं कर सकते हैं सर ऐसा क्या हां कर सकते हैं 48 कर सकते हैं अब या तो BD CD ढूंडना होता ना तो तो मैं अलग अलग बनाता अब जब BD CD ढूंडना ही नहीं है तो मिल जाएगा 3 और 96,000 चलो भई अब मैं transaction पूट करता जा रहा हूं ध्यान से कोशन में रेक्टिव रहना डैटर से पैसा आया 23,40,000 जिसमें 60,000 का discount है मैंने निकाल लिया 60,000 बैंक अकाउंट डैबिट टू बैंक अकाउंट डैबिट डैटर के लेजर में buy bank buy discount allowed 23,40,000 आया जिसमें 60,000 का discount allowed ये बैंक के लेजर में चला जाएगा टू डैटर तो प्लीज साथ साथ में entry बोल बोल के करूंगा मुझे सुनते रहना मैं entry बोल बोल के करूंगा तो आपको entry समझ में आईगी बस मैं पोस्ट थोड़ा तेज कर रहा हूं 30,40,000 और देखो क्रेटर को पेमिंट करी 15,68,000 की जिसमें डिवाइड बाइंटी एक सोना लाग कर नहीं 32 का discount हो गया क्रेडिटर टू बैंक टू डिसकाउंट रिसीव क्रेडिटर के लेजर में टू बैंक टू डिसकाउंट रिसीव हमने करिए 15,68,000 32,000 का discount रहा हो हैं यही एंट्री बैंक के लेजर में चली जाएगी बाइक रेडिटर फिफ्टीन लैग सिक्स्टी एड थाउसन है अगे चली कि पैसे बिले 245 डिसकाउंट बैंक डेबिट डिसकाउंट डेबिट ने प्याइड बैंक बाई डिस्काउंट अलाउड तो में मिलें 245 पांच अजार का डिस्काउंट अलाउड इसको भी 98 से डिवाइड 100 से मिल टिवाइड बैंक के लेजर में 2BR 245 चलो जी आगे बढ़ते हैं तो अचली सर इसके बाद करें प्रोप्रायिटर के ड्रोइंग धॉसीर ड्रोइंसन याद रखना यह बा動画 में बैले सीट में से करना यह यह चानए द्रौइब आयाच ब़सक। सिंगल एंट्री में अपने आपको याद दिलाना पड़ता है यह भी करना यह भी करना याद मत भूलियों मत भूलियों मत गौवर्मेंट सेक्योटी खरीदी इस पर च्छे महिने का ब्याज अकुरूड है अपाई इंवेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट फ्रह रहां न कितने की खरीदी चार लागंट की एक्सपेंच करें सात लागंध के सबायो और फट्चा करा जी और विसलेने इंकम भी सथार की और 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 प्रॉफिट है कॉस काउंट बैट्टू ठीक है यानि एडिशनल कैपिटल लगाई तो बैंक के लेजर में टूइडिशनल कैपिटल बड़ पता नहीं कितनी है कि गिए लगाई कि मिल जाएगी मिल जाएगी कि परचेस से साघुटू देटर लगाई चार लाइड चार लाइड नए बिल ड्रॉ किये तै आंड के रङाजिक करेड़िटर तो ब्यार में ब्यार में ग्रेडिटर जए surgeon आएघ्र के लेजर में अगर विअर ब्याइटर के लेजर में हुआ और ब्याइजर में पाइड निकालों कि या लेगे बातों सेल भी तो में credit sales भी तो चाहिए आ जाएगी आ जाएगी में को एक आईडिया वो cogs से चल कोई नहीं बियार का तो बन कर सकते हैं चार लाग माइनस 245 माइनस पांच अधार माइनस पांच अधार माइनस पांच अधार माइनस सो लाग फिफ्टी फॉट थाउजन जाएगी क्रेटर का लेजर में परचेज आजेगी buy credit purchase balancing figure अधारा लाग फॉट तो दार फॉट्टी फजार फ्लस ऐजार फ्लस चीजार फ्लस चीजार प्लस चीजार फ्लस माइनस चाहर चाहर लाग फ्लस तो तो फ्लस त्री प्लस प्लस यानि 3,44,000 की अबीशनल लगाई थी अभी भी मेरे पास सेम नहीं है बाकी सब्सक्राइब गवराओं मत सी ओ जी एस का एक फर्मला होता है ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेज इस प्लस डारेट एक्सेंस माइनस मेरे पास ओपनिंग स्टॉक मेरा आपकी सब्सक्राइब और मेरा आब इस नोल से से सब्सक्राइब तो कोई नहीं है से लोग सेच्वर बंदक है अपना COGS निकाल लूँगा 32,000 प्लस 18,40 माइनस 2 असी 18,80,000 का COGS निकाल लो अब ज़रा COGS निकाल लिया तो बताना COGS का एक और छोटा फार्मला होता था सेल माइनस ग्रॉस प्रॉफिट अगर COGS 18,80 है और सेल मुझे नहीं मालूम अब गरोष प्रॉफिट ही 1 x 2 of 88 COS का बॉलाता है 1 nd 2 50% पर्सक्राइस वह ली थी तो LASP फिर्षिट पर्सक्राइस 50% of cost क्या लोता होहां 50% of cost 18,80,000 का 50% divide by 2 nolak 40,000 Hye-nay-nay-ay-nay-nayати 9,40,000 मैं एक चीज गलत तर गया यह जो उने हजार का जो तो क्रेटर के लगी सांगया नहीं कि कटर के लगए डेटर के लाजर में ओन कि वाली और उड्यकर 26.09 के लेजर में पाई डेटर 16,000 यह वाली यह वाली है पंदरा लाग 68,000 प्रस 32,000 प्रस 60,000 प्रस 6,004,40,000 माइनस 16,000 ठारा लाग 24,000 आउट ओफ दिस मतलब जो बिल एंडॉस किये थे उसमें से डिसॉनर हुए है उसमें से माइनस पाच अजार माइनस 80,000 अजार डेटर का अबेगा से गृट्ष सब्साहँ है आप अजारा लाग 24,000 आउटार लाग 24,000 अठाराइस लाख नाइंटी सिक्स थाउजन की सेल ओवेट आलो सेल में 27,96,000 27,96,000 प्लस 16,000 प्लस 6,40 माइनस 23,40 माइनस 8,000 माइनस सिक्स लाग शिफ्टी टू थाउजन का मेरा डैटर का सीड़ी क्या रवन वी आर वन क्रेडिटर वन कैश बैंक सब बन रही अब ट्रेडिंग पेनल बनाने से पहले पुरानी बैलेंस शीड बना लूँ यार एक पिछले साल की बैलेंस शीड भी तो बनाऊ तो 31 मार्च बाइ लाएबिलेटी माउट क्या क्या था वही ऐसेट की चीज़ फरनीचर तोट प्री आर फ्रनीचर फ्रनीचर और क्या था जी गर्टिट और और आउटसेंडिंग एक्स पैंसी दस लाइबिलेटी ब्नेट बनाट डाटिटर और आउस्टेंडिंग इंग इस लाइविडिटि ने और क्या था और क्या था प्रीपेड एक्सपेंस कैश डैक प्रीपेड एक्सपेंस कैश ओर बैंक सुनार्ट रान बरना है स्टॉक में 133 46 00いきます यहांस है नहीं है फरणीचर 240 2400 चोबेस आठ उस चारइस चारिस कदर और यह चार चालिस और चार चालिस और यह इसको बंद कीजिए आपकी कैपेटल आ जाएगी जो हम ढूंड रहे हैं बैलेंसिंग तीन दीश चालिश दो चालिश चोड़ेस आठ चालिश ट्वेंटी बारा लाग बहुत त्वेल लग सेवेंटी टू थाउजान और अरा मेरा टोटल माइनस चालिश माइनस असी सेवन लैक फूस्ती तो यह वरी कैपिटल लग वह सारे वरकिंग नोड बना लिए जिसके लिए बनाए अब वह काम कर लो यार अब वह काम करो यार रव बनाऊ बढ़ा ट्रेडिंग एनपी अनल अगाओ यह सारे वरकिंग नोड बनाए है मैंने किस ट्रेडिंग पीएनल को बनाने के लिए भाई सिंगल एंट्री का गोश्ण बढ़ा लंबा नोड बनाओ यह सब बनाओ उमापिरा के आंसर बैलेंस श सिस्टम और सो यह फाउंडेशन वाले को दे दिया नोंने कि जाओ बेटे तुम मैंनत करो अब 20 नंबर का कुशन तुमारे लिए ओपनिंग स्टॉप मेरे पास है अभी सी योजेस में यूज किया था मैंने तीन बीस सी ओजेस वाले फॉर्मले में से निकली थी 27.96 बाय क्लोजिंग स्टॉप सी ओजेस वाले में यूज किया था मैंने दो असी बस इसको बंद करो और मेरा ग्रॉस प्रॉफिट निकाल दो बैलेंसिंग फिटर 27.96 प्लस दो असी माइनस तीन दीस माइनस अथारा चॉट्स नाइन लाग थर्टी टू थाउजन यही ग्रॉस प्रॉफिट मेरा बाय में जाएगा नाइन लाग थर्टी तू थाउजन अब मैं सब लैजर में जाता हूं और जला खर्चे ढूंता हूं पहले लैजर डिसकाउंटण अलाउड मिला मुझे डेटर में डिसकाउंट अलाउड साथ opticा डियंटर के ने बी यार से भी मिला डिसकाउंट अलाउड पांच Cities इसकाउंट अलाउड टू टी आज पाँ सदर्स और आउग रहा है क्राइटर में से में को मिला डिसकाउंट रिसीव का थर्टी टू थाउजन और जाओं तो क्राइटर के बाद इसमें कुछ नहीं कैश में मिसलेनियस इंकम मिली मुझे बीस तदर की इसलेक बेंदर मिसलेनियस इंकम 20 वेंटी थाउजन डिय और की कैस के लाजन में कुछर्च ओ रहे के इसके लाजन रिधक प्डेंस सात लाज में की तू एक्सेंस एसेंलैक य। सेवेल सेवन लैक का सब्सकर्राइब 17 ,375 में पिछले साल का ऑउट्स्टेंदिंग पिछले साल का खर्चा इसलिए माइनस, इस साल का आउटस्टेंडिंग खर्चा इस साल का प्लस, पिछले साल का प्रीपेड खर्चा इस साल का प्लस, प्रीपेड प्रीवेस यह, और इस साल का प्रीपेड खर्चा आगले साल का माइनस, ये सारी एड्जस्मेंट मुझे इसम ऐसन साल का 30 साल का 72 80-72 प्लस प्रीपेड देख लेता प्रीपेड चौविस और अठाइस पिछले साल वाला चौविस ब्लस अठाइस माइनस पांसर निकाल देखे साथ लाख में असी एजार माइनस सेवंटी टू कर्स चौबिस दस अठाइस माइन सिक्स लेक एटी ले और कुछ और कुछ और कुछ और कुछ और कुछ फरनीचर पहले था मेरे पास फरनीचर दो चालिस का मैंने 40,000 का फरनीचर और खरीदा था और फरनीचर एंड में है 254 का तो चब्विस इदार का डैप लग रही है तो डैप अन्व फरनीचर दो लाग चालीस इदार का पहले था मैंने चालीस इदार का और खरीदा दो असी होना चाहिए था 254 है तो यानि बाकी 26 इदार डैप लग चुकी है और कोई जानकारी मैंने गॉर्मेंट पर्चेस करें बॉंड अक्टूबर में चार लाग का बारा परसेंट रटालीस इदार छे महीने का चौबिस इदार मेरी इंकम है अक्रूड इंकम है इंट्रस्ट ऑन बॉंड जो मुझे रिसीव नहीं है इंकम में दिखा दो अब बनाता हूं बैलेंशीट और अगर भाईया जी यह बैलेंशीट मैच होगे तब जाके मेरा कोश्टन सही माना जाएगा 31 मार्च 23 की हमारी बैलेंशीट टैली कर देना आओ एसेट अमाउंट लाइबलेटी आओ जी अभी दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा कि कोश्टन में कुछ बढ़ बढ़ करी है हमने या नहीं करी है सोचो अंत में जाके पता लग रहा है कि भाया बैलेंशीट मैच भी हो रही है कि नहीं हो रही कैपिटल 752 इतने लेजर इतने वर्किंग नोट बनाने के बाद तब जाके और पीच के लेजर में यही बैलेंस आया था 344 का तो याद एक्टिव रहना पड़ता है भाई इस कोश्टन में बहुत जादा माइनस ड्रॉइंग कैश के लेजर में ड्रॉइंग थी मेरे को याद है तो दोस्थी गिए इसके लावा आउटस्टेंडिंग एक्सपेंस थे और क्रेडिटर थे करेंट इयर के आउटस्टेंडिंग एक्सपेंस थे 72,000 और करेंट इयर का क्रेडिटर था खेला अब एसेट में शुरू हो जाएसेट में हमारे पास क्या क्या था इसे दिख लेगा हूं स्टॉक डेटर बी आर फरनीचर स्टॉक डेटर बी आर फरनीचर इसके लावा हमने वह इंवेस्टमेंट करी दिया एक्सपेंस पैंक यह तो था ही था इसके लावा हमने वह इंवेस्टमेंट करी दिया एक इस साल वह और एक हमारा अप्रूड इंटरस्ट इंवेस्टमेंट के उपर क्लोजिंग स्टॉक है भाई मेरा दोसी टैटर और बी आर का सीडी टैटर के लेजर में से 652 और सब्सक्राइब और सब्सक्राइब और सब्सक्राइब फरनीचर का डेप लगाने के बाद का वैलेंस है सब्सक्राइब 254 कि करेंट यर का ठीपेड था ठाथाई सब्सक्राइब था इंवेस्टमेंट हमने कैश के लाइजर से देख लिए कितने की गरी था चार लगत की और इसका इंटरस कितना करूड था 24 चार लगत की थी औश्युक्राइब जीच अब आपकी वैलेंस शीट मैच होनी चाहिए लोग भवान का नाम बोलो बजरंगवली कर दो हमारी तैली मुझ गढ़़वर मत करना वैलेंस शीट मैच करा देना 20 सब्सक्राइब लो जी सब्सक्राइब इतने मेहनत करी है फेले डैटर का अधी Persक्राइब उपनिंग बेलैंश सीटि थे एच लुकुर्ट बाइंडिंटी एक लिमिटेट जो है एक बाइंडिंग एग्रिमेंट में अलफा लिमिटेड के साथ मतलब करना ही पड़ेगा तू बाया कस्टम मेड मशीन अच्छा वह हमारे लिए पल्टिकुलर मशीन बना रहे है कस्टम में अट the end of 2020 before delivery of the machine चाह साल खतम होने पर delivery होने से पहले X Limited ने अपना method बदल लिया the new method will not require the machine order and it will be scrapped after delivery लो जी हमें नया अपने method के according काम करने का तरीका होता है production process होता है हमने customer machine मुणा ली अब हमने process ही बदल दिया हमें उस machine की जरूरत ही नहीं है लेकिन binding agreement है मशीन तो लेनी पड़ेगी तो मशीन को स्क्राइब कर देंगे एक्सपेक्टरी स्क्राइब भी लिए उसकी आप से करो machine account debit to alpha कितने की मशीन ले रहे थे जिए दो लाव पड़ेगी फिर आप इसको लॉस मानलो पूरा लॉस ओन चेंज इन मैं फड़ेगी पूरी की पूरी मशीन को लॉस में ट्रांसर गर दो पूरे को लॉस मानलो भाई आपने मैंफड वदल दी आप मशीन की कोई ज़ूरत ही नहीं है मशीन ही खतम हो गई और थार्ड एंट्री इस लॉस को पी एनल में ट्रांसर रहने हैं इस टेटमेंट और पीएनल डेविट लॉस ओन चेंज इन मैफड पूरे दो लाग को लॉस मानलो नहीं है पांच नंबर का का अकांटिंग स्टेंडर्ड के कुश्चन आ अगई अगल लिमिटेड वस मेकिंग प्रोविजन फॉर नॉन मुविंग इन्वेंटरी बेज़ ऑन इस्टॉप उसका बार बार नहीं बिखता ना नॉन मुविंग बोल देती है उसका और पिछले बारा महीने में जो जादा नहीं बिखा उता उसका प्रोविजन मना लेते हैं कि यह स् गर प्रोविजन बना रहे हैं मगर ट्वल मन्त के बेस पर चले तो साड़ी तीन लगका प्रोविजन बनेगा और यही प्रोविजन अगर हम यह technical evaluation पर करें तो धाय लाग का बनेगा क्या यह change in policy है और can the company change the method of provision अब सुनो ज़रा यह AS21 का थियोरी का है मुझे सुन लो बस सुन लो क्या यह change in policy है पहली बात तो बाओ यह change in policy नहीं यह change in estimate है provision थोड़ा बनाना बंद कर रहे है provision तो बना रहे है हम provision पहले बनाते थे अपने past experience 12th month issue के बेस पे अब बना रहे है technical evaluation के बेस पे अगर आप ऐसा कर रहे हो तो आप change in estimate कर रहे हो policy change नहीं कर रहे हो और आप यह change in policy में cover नहीं होता अगर आप estimate बदल रहे हो आप इसको बस mention करते हो कि हमने estimate बदला और इस साल प्रोविजन इसके बेस पे नहीं इसके बेस पे ले रहे है that's it और company ऐसा कर सकती है तो बहुत बच्चों नहीं को सब्सक्राइब अल्फा लिमिटेड सेल फ्लेवर्ड मिल्क तो कस्टमर अच्छा अल्फा लिमिटेड जो ए वह फ्लेवर्ड मिल्क बेसती है कस्टमर को वह जैसे मदर डेरी के आता है वो अमुल के अलगलग फ्लेवरी लाइची और कोफी वह सम अफ दी कस्टमर कंजूम दी मिल्क इंदी शॉप रण बाइदी अल्फा लिमिटेड की खुद की दुगान आते है कस्टमर पी लेते हैं वाइल लीविंग दी शॉप जब जाने लगते है कस्टमर लीव लीव दी एम्टी बोटल अरे वह वह नहीं आती थी अमुल की बो इन शॉप और कंपनी टेक पोजेशन अब बीज बोटल अब कांच की बोटले होती हों जी तो कंपनी उनको इंको इंट्टा कर लेती है नहीं कंपनी ने प्रॉपर रिकॉर्ड रिकॉर्ड बढ़ रखा हुए कि कितनी बोटले आई वापिस बस्द रिखा प्स कांजूम कर अब भी चीज अब आपको फ्यूचर में बेनिफिट दे तो क्या आपको इस एम्टी बोटल से फ्यूचर में बेनिफिट मिल रहा है जी हां यह हमारी एसेट है तो पहले तो आभी यह रिखना कि एस पर दी अकांटिंग फ्रेमवर्क प्रेसेटेशन और फैनिशल स्टेटमेंट अनी रिस प्रेसर्स आइधर टेंजिब और रिखनेशन विच फ्यूचर बेनिफिट अर प्यूचर बेनिफिट इस अबवब केस तो एपने दो निबाब गया है अपने दो नोबर विल गय किया है हाँ स्टॉक ही तो है हमारा इंवेंटरी तो है दूध में धंद है यह बचागूआ माल आया जो बॉट्कर का मौना तो मझाओ बिल्कुल सहरे और यह सारे करचे करें और प्लांट ये एकविजिशन के जूड़ेंगे, साथ साथ बार डिस्मेंट्लिंग कॉस्ट इंकर्ड होने वाली है जैसे इंस्ट्रॉलेशन जोड़ने पड़ेगी यार यह भी ओप्रेटिंग लॉस्ट बिफोर कमर्शल प्रोडक्शन यह भी नहीं लेते तो एसेट की कॉस्ट क्या मानी जाएगी आओ जोड़ देते कोशन as-per अ-स नूबर 10 P. P. E. यह भ्यूवद स्ट धोड़न जोड जूड़ एस्ट प्रेटल ट्यूव प्रेटल एस्ट इंकर्ड दे एस्ट प्यूद ओंद ड़्ल्कशन जूद जूद देते को थास्ट नूद प्रेट दिए प्रेट नवन अद दिए्ट प्रेट प्रेट कॉ नेसेसरी फॉर इस यूसेज शुट भी कैटलाइस किया जाएगा यह एस कहता है तो जो जो खर्चा कैटलाइस करेंगे मैं वो जोट रहा हूँ बनाके प्रेजंटेशन दे दना यह एस प्रैक्टिकल यह च्योड यह थैस नहीं है तो इसको फ्रैक्टिकल की तरह टैम भी करना से कोस्ट अव फ्लांट डिलिवरी से कोस्ट छाइट प्रिपेश्ट प्रिपरेश्राइशंग कोस्ट कि औहुंए साइट प्रिब्रेशिंट कॉस्ट से चार्ज जो डेंगे एसट खरीदने के लिए लिए एंट्रस्ट ने जूड़ूंगा डिस्मैंट्लिंग कॉड़ूंगा क्योंकि बाद में खर्च हो नहीं है और अब नहीं खर्च करोगे तो स्थी है का इसमींट बंगा चींउट कि कॉस्ट के लिए है या है अब 25,006,006,006,006,006,006,006,006,006,006,006,006,00 मैंने एक तो इंट्रस्ट नहीं लिया और एक मैंने वह नहीं लिया क्या होते हैं ऑपरेटिंग कोस्ट उसकी प्रेज्ट फॉर्म में लोकेशन लाने में थोड़ी होती है मॉडिल में एक्स्प्लेइन मॉनेटरी आइटम एस फर्दी एस ग्यारा अकाउंटिंग स्टेंडर नंबर ग्यारा कहता है फॉरन करेंसी मॉनेटरी आइटम्स आर दोज आइटम्स विच जो तीन कंडिशन को सैडिस्वाई करें फॉर्स इट शुड बी एसेट और लाइबि या कैसा जाए जन्द थर्ड इट शुड बी पेबल और रिसीवर इन फॉरन करेंसी ओली मतलब यह तीनों वात पुली हो जाएंगी तो फॉरन करेंसी मॉनेटरी आइटम हो जाएगा प्लासिफाई करो यह मॉनेटरी है नॉन्माटरी चलो शेयर कैपिटल शेयर कैपिटल इसेटल लाइबिटी में से इसेटल लाइबिटी यह नॉन्माटरी नहीं है तो नहीं है नहीं तो बस एक ही मेरी मेरी को ट्रेइड रिसीवर बस एस लिमिटेड को रिसीव हूई है थारा करोड की गरांड फॉर सेटिंग अपा फैक्टरी न बेक वरड़ एरिया बैक पूर एस बारा के लिए तो वह कैपिटल डिजम में जाएगी इसमें बारा करोड का डिविडेंड बारती है क्या गधा आदमी है यह डिविडेंड न आदमिया नोशनल वैल्यू पर रिकॉर्ड करू यार उसकी अमाउंट कैपिटल रिजम में दिखाओ आप से बताओ treatment क्या होना चीए मैंने बता दिया एक्सचेंज डेट जो इस साल के एंड में चल रहा है 50 रुपे डॉलर का corresponding amount अगर इंडिया से बाय करते तो ग्यारा परसेंट होती बताओ बोरिंग कोस्ट क्या होगा यह असान है यार बोरिंग कोस्ट में पड़ाओ हमने एस नुमबर सोला में कोशन नुमबर 20 तो जाजाएगा रुपीज में बारा सोट देने और जिसका रेट साल के एंड में चल रहा है एक डॉलर करेंट पचास तो इंट्रस्ट आजाएगा रुपीज में अब अगर वह कह रहा है जी एक्सचेंज डिफ्रेंस निकालो एक्सचेंज डिफ्रेंस अगर आप देखा जाओ तो बीस हजार डॉलर की वैल्यू जब हमने लिया था तब रेट था 48 और अब रेट हो गया पचास तो यानि दो रुपे पर डॉलर की वैल्यू बढ़े यान 40,000 रुपे का एक्सचेंज डिफ्रेंस है अब यह एक्सचेंज डिफ्रेंस एस 11 की तरह ट्रीट होगा या बॉरिंग कोस्ट में आएक वो डिपेंड करता है कि यही लोन अगर इंडिया में लिया होता तो इंट्रस्ट क्या होता अगर मैंने 20,000 डॉलर अगर उस समय इंड इंडिया में रेट चल रहा था 11 परसेंट का तो आज मेरा एक लाख 5,600 का ब्याद जाता तो याद रखना इतने को ही मैं बॉरिंग कॉस्ट मानूंगा इतनी है मेरा पूरा एक्सपेंस है तो अभी मेरा ब्याद जा रहा है साथ हजार यह जो मेरा एक्सचेंज डिफरेंस ह चालिस दार इसको भी मुझे बॉरिंग कॉस्ट मानना पड़ेगा तो भाइया जी एज पर एस 16 एंड एस 11 टोटल बॉर्विंग कॉस्ट टोटल बॉर्विंग कॉस्ट इस सिक्स्टी थाउजन प्लस 40 थाउजन यानि एक्सचेंज डिफरेंस इस आंको बताया अगर यह चालिस ऑजार की जगां मान लो यह पचास हजार होता तो यह जितने का डिफरेंस आ रहा ना इस में देखो एक लाइख पाँच जार शेसो का इंटरेस्ट देता मैं अगर इंडिया में लोन लेता तो और इंडिया से बाहर का लोन ले रहा हूं यानि मेरा इंट्रेस्ट एक्स्ट्रा कितना जाता इंडिया में 45600 अगर यह 50,000 होता तो इसमें से मैं 45600 इतने को बोरिंग कोस्ट में डाल देता और 4400 को में एक्सचेंड डिफरेंस मतलब इस पे एस ग्यारा लग जाता इस पे एस नंबर 16 लग जाता one the cambiarodge डिफरेंस में हमने सारे के सारे करां मैंने आपको एक बी को ॐसंच्ट नी चूड़ा मैंने सारे कवर करे cheaper गरे हैार ओच देहाई है क्रिप्याके मेरे एस यह 10,000 है यह करके जाना आटीपी पास्टियर के कोश्चंस पास्टियर के कोश्चंस नी चोड़ो अब टाइम नहीं है आटीपी करो MTP करो और मेरा एस के जरूर पढ़के जाना 20 नंबर कटने नीच यह मैंने धाई गंटे में सारे एकाउंटिंग स्टेंडर कवर किया है तो प्लीज वो सारे पढ़के जाना और एक बार फिर से चोटी से अंदर आन अकैडमी का तो क्रिपया को यूज कीजेगा और इस में इस बैच को के अंदर रिजिस्टर करा लिजेगा फटा-फट यह हमारा सब्सक्राइब आप एकाउंट्स का 18 2 2 3 2 तो आशा रखता हूं कि आपको मेरी कहानी समझ में आई हो कि पूरी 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 आर्टीप कवर करी है मैं आपका दोस्ते राकेशकार आपसे विदा लेता हूं अपना ख्याल रखेगा घरवालों को परशान नहीं के लिए टेक केर बाए बाए